आप सभी भक्तों का स्वागत है हमारे इस कोर्स में जिसका नाम है गीता अवलोकन। आज हमारी ये सत्ताईसवीं कक्षा है। ये अध्याय चार जिसका शीर्षक है दिव्य ज्ञान, उस पर आधारित है। अध्याय चार का हमने अपनी कक्षाओं में अध्ययन पूरा कर लिया है। पाँच कक्षाओं में हमने इसका अध्ययन किया और आज हम इस कक्षा को एक बार कार्यशाला के रूप में, एक मतलब एक छोटे मोटे क्विज के रूप में हम एक बार रिवाइज करेंगे। क्विज मैं इसकी पहले ही पब्लिश कर चुका हूँ पार्टिसिपेंट्स के लिए और मुझे लगभग बीस एक उत्तर भी मिले हैं। तो हमेशा की तरह हम अपनी इस कक्षा का आरंभ मंगलाचरण प्रार्थनाओं के साथ करते हैं। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतापदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी श्रीराधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। चलिए हम आज की इस कक्षा को पहले अपने प्रश्नोत्तरी से, मतलब क्विज से शुरू करते हैं। और आज की इस कक्षा में आप बढ़ चढ़ कर भाग लें, तो इसलिए आपको म्यूट पर नहीं कर रखा है मैंने। आप अपना जिस भी व्यक्ति को, जिस भी भक्त को अपना जवाब देना हो वो अपना म्यूट अनम्यूट करके जवाब दे सकते हैं। लेकिन अगर आपको जवाब नहीं देना है या आप किसी वजह से जवाब नहीं देना चाहते हैं तो आप उस समय अपना म्यूट रखें, अपना फोन या अपना लैपटॉप म्यूट पर रखें।
चलिए, तो इस क्विज में हमने लगभग 18 प्रश्न सबके लिए भेजे थे। तो पहले प्रश्न से आरंभ करते हैं। पहला प्रश्न है, Gita का ज्ञान छिन्न भिन्न होने के कौन कौन से कारण संभव हैं? ये श्लोक संख्या दो पर आधारित है अध्याय चार के, और इसके विकल्प हमने जो दिखे थे वो थे भाष्यकारों का अपनी सनक के अनुसार Gita की विवेचना करना, दूसरा इस ज्ञान को प्रामाणिक गुरु परंपरा के अतिरिक्त प्राप्त करना, तीसरा श्री कृष्ण को परम सत्य के रूप में स्वीकार न करना, और चौथा सभी विकल्प सही हैं। तो आपके अनुसार कौन सा उत्तर इसका सही है?
हम्म।
सभी विकल्प सही हैं।
सभी विकल्प सही हैं। तो पहला पहला क्या है? भाष्यकारों का अपनी सनक के अनुसार Gita की विवेचना करना। भाष्यकार का क्या मतलब है? कौन बता सकते हैं भाष्यकार का क्या मतलब है?
जो ट्रांसलेटर्स होते हैं।
हाँ, ट्रांसलेटर तो बोलते हैं अनुवादक, भाष्यकार बोलते हैं जो टीका करते हैं, जो कमेंट्री करते हैं। जो श्लोक होता है उसको जो समझाने के लिए नीचे श्लोक के लेके जो, जो तात्पर्य लिखते हैं, जो परपोर्ट लिखते हैं, उन्हें भाष्यकार बोलते हैं। तो जो Gita हम पढ़ा रहे हैं आपको, उसमें भाष्यकार कौन है? जो Gita हम आपको पढ़ा रहे हैं उनमें भाष्यकार कौन है?
आप है।
आप ओ, ओ।
प्रभुपाद।
हाँ,
प्रभुपाद जी, प्रभुपाद जी।
प्रभुपाद।
एसी एसी भक्तिवेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद, अभय चरणारविंद भक्तिवेदांत स्वामी प्रभुपाद।
हाँ।
तो इस Gita के जो श्लोक हैं उनमें जो टीका करी है, जो कमेंट्री करी है, वो एसी भक्तिवेदांत स्वामी प्रभुपाद हैं। तो यहाँ पहला विकल्प है भाष्यकारों का अपनी सनक के अनुसार Gita की विवेचना करना, मतलब सनक के अनुसार विवेचना करना मतलब अपना तात्पर्य देना, अपना तात्पर्य से मतलब अपनी समझ के अनुसार या अपनी आ, आ, अपनी एक तरीके से इसको आ, इस तरह से समझना कि भाई जो उनकी इच्छा हुई उस हिसाब से उसका उसकी विवेचना करना।
अधूरी जानकारी के अनुसार।
<clears throat> दूसरा, इस ज्ञान को प्रामाणिक गुरु परंपरा के अतिरिक्त प्राप्त करना। प्रामाणिक गुरु परंपरा पर हमने काफी चर्चा करी थी, इसी श्लोक के उसमें लिखा है कि एवं परंपरा प्राप्तम। तो यदि ये ज्ञान प्रामाणिक गुरु परंपरा के अतिरिक्त है या उससे किसी गुरु परंपरा में नहीं आता है तो ये भी ज्ञान कई बार Gita के रूप में, Gita के ज्ञान के रूप में प्रस्तुत किया जाता है। और तीसरा है श्री कृष्ण को परम सत्य के रूप में स्वीकार न करना। ये बड़ा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। परम सत्य से हम क्या समझते हैं, कौन बताएँगे? परम सत्य से हम क्या समझते हैं?
मतलब कृष्ण ही सर्व है ईश्वर परम कृष्णा मतलब he is the only supreme God वही सत्य है।
हाँ। हाँ। हाँ वो ठीक है, ईश्वर परम है, श्री कृष्ण परम है, पर इसका और कोई डिटेल डेफिनेशन और थोड़ा सा आप आप सही जा रहे हैं, पर थोड़ा और गहराई में जाइए।
हम्म हम्म।
तत्व से ना जानना।
माफ कीजिए, फिर से बोलिए। अभी किसी का उत्तर आया था, मैं सुन नहीं पाया ठीक से।
जैसे कि हम देवी देवताओं की पूजा करने लगते हैं, लेकिन उनकी पूजा हम इसलिए करते हैं क्योंकि जनरली हमें फल के कामना की फल की कामना रहती है।
हाँ जी। जी।
परंतु श्री कृष्ण को जब हम उपासना करते हैं या उनको परम सत्य के रूप में मानते हैं तो वो हम किसी फल की इच्छा के अनुरूप के लिए नहीं करते हैं। तो हम श्री कृष्ण को परम सत्य के रूप में स्वीकार करते हैं।
चलिए, ये तो ये तो हाँ, ये तो हो, हो गया भगवान और देवी देवताओं में अंतर। पर परम सत्य की परिभाषा, परिभाषा मतलब ऐसा वक्तव्य जो मतलब बिल्कुल सटीक बैठे और एक्यूरेटली डिस्क्राइब करे। देखिए, परम सत्य की एक बड़ी सरल सी परिभाषा आप याद रखिए, ये कई बार हम आगे इस शब्द को बोलेंगे। परम सत्य का मतलब है जो जहां से सब चीज आई है, हर चीज वहां से उद्भूत हुई है, हर चीज वहां से प्रकट हुई है, मतलब हर चीज का सोर्स, किसी भी चीज का स्रोत, स्रोत जो भी इस दुनिया में पाई जाती है वो क्या है, उसे हम कहते हैं परम सत्य। तो जैसे कि मैं अपने पिता से आया, मेरे पिता अब उनके पिता से आए, उनके पिता उनके पिता से आए, तो हमारा जो अस्तित्व है वो उसको हम परम नहीं कह सकते, उसको हम एब्सोल्यूट नहीं कह सकते। वो किस लिए? क्योंकि हमारा अस्तित्व डिपेंड करता है किसी अन्य व्यक्ति के अस्तित्व पे।
परंपरा।
<clears throat> लेकिन श्री, हाँ जी माफ कीजिए, हाँ, लेकिन श्री कृष्ण वो व्यक्ति हैं जिनका कोई स्रोत नहीं है, वो सभी बातों के, सभी चीजों के स्रोत हैं इस दुनिया में।
परंपरा
तो इसलिए श्री कृष्ण परम सत्य हैं। तो यहाँ पर लिखा है श्री कृष्ण को परम सत्य के रूप में स्वीकार ना करना, मतलब परम भगवान, परम सत्य जो हर चीज का कारण है। ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह
सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर गोविंदा
अनादिरादिर गोविंदा सर्व कारण कारणम, सर्व कारण कारणम, है ना।
सर्व कारण कारण।
तो ये हर किसी कारण का जो सबसे टॉप मोस्ट कारण है वो है श्री कृष्ण। तो जो भगवत Gita के भाष्य टीकाएं श्री कृष्ण को परम सत्य के रूप में स्वीकार नहीं करती हैं, ऐसी टीकाओं को हमें रिजेक्ट करना चाहिए।
जो कहती हैं कि श्री कृष्ण तो आ, कोई कोई अति मानव है, कोई सुपर ह्यूमन बीइंग है, कोई बहुत बलशाली व्यक्ति हैं, कोई महान व्यक्ति हैं। नहीं, महान व्यक्ति ये सब नहीं, महान व्यक्ति तो बहुत हुए हैं इतिहास में, लेकिन ये है परम सत्य। परम सत्य मतलब जहाँ से हर चीज़ उद्भूत हुई है, आई है। तो इसलिए इसका सही उत्तर है सभी विकल्प सही हैं।
આમાં બધું પેલું મેં લખ્યું હતું બરોબર છે.
आगे ही, आगे का अगला प्रश्न देखते हैं। श्री कृष्ण ने Gita का ज्ञान देने के लिए अर्जुन को ही क्यों चुना? अर्जुन श्री कृष्ण का भक्त था, अर्जुन बहुत बुद्धिमान था, अर्जुन बहुत वीर था, केवल अर्जुन ही महाभारत का युद्ध जीतने में सक्षम था। तो क्या सही उत्तर है इसका?
ભક્ત ભક્ત થા.
भक्त था।
जी।
हाँ, अर्जुन श्री कृष्ण का भक्त था। तो इसको आप कैसे समझाएँगे कि अगर अर्जुन श्री कृष्ण का भक्त था, इसका अर्थ क्या है? इससे हम समझते क्या हैं? इसका क्या मतलब है? भक्त होने का मतलब क्या है? क्या सुबह भगवान के सामने आरती का दीपक घुमाना भक्त है? क्या भगवान के सामने सुबह अगरबत्ती दिखाना भक्त है? क्या जन्माष्टमी पे सुबह से लेकर शाम तक व्रत करना भक्त है? कौन है भक्त?
नहीं।
I think Arjun जानता था कि कृष्ण ही सब कुछ है, अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक वही है, तो इसलिए I think Arjun उनका बहुत बड़ा भक्त था।
हम्म। हाँ, अनंत कोटि भगवान ब्रह्मांड नायक।
अनंत कोटि ब्रह्म नायक
हाँ, वो बात आपका बहुत अच्छा लगा मुझे। भगवान अर्जुन श्री कृष्ण को भगवान के रूप में स्वीकार करता था।
करता था। हम्म।
और हमने भगवान की अभी क्या परिभाषा बताई? परम सत्य। और परम सत्य की हमने क्या परिभाषा बताई?
परम सत्य
जहाँ हर चीज़ का, हर वस्तु का स्रोत यदि कोई कोई है तो वो है भगवान श्री कृष्ण,
उद्गम हाँ।
भगवान श्री कृष्ण।
है ना? आ, लेकिन हमने इस बात को समझाने के लिए अपनी कक्षा में एक स्टोरी सुनाई थी, एक कहानी सुनाई थी। वो कहानी क्या थी? <clears throat>
चित्र બતાડી દઉં ને.
हमने एक ब्राह्मण और मोची की कथा सुनाई थी आपको, आपको याद है?
હમ. હમ.
हाँ हाँ हाँ।
હાજી હાજી.
हाँ हाँ याद है
હમ.
हाँ, तो उस उसमें ब्राह्मण और मोची में क्या अंतर था?
याद
ब्राह्मण तो अपने सारे नियम कानून पालन करता था धार्मिक,
हम्म
हम्म।
ले, लेकिन मोची समाज के ऐसे वर्ग से आता था जो बहुत ज्यादा ऊँचा नहीं कहा जा सकता।
करेक्ट करेक्ट। लेकिन
तो फिर भी नारायण ने यह कहा कि मोची जो है वो अगले ही जन्म में मेरे पास आ जाएगा, लेकिन ब्राह्मण नहीं आएगा। तो ब्राह्मण और मोची में अंतर क्या था?
Unfettered faith.
I think
हाँ जी,
Unfettered faith.
Un yes very nice, श्रद्धा, अनफ्लिंचिंग
या
नो डाउट
श्रद्धा, अनफ्लिंचिंग फेथ, अटूट श्रद्धा और विश्वास।
कोई डाउट नहीं था।
वो ये उस बात को इस, इस बात को जब उसने सुना कि भगवान नारायण हाथी की आ, मतलब सुई की उसमें से आँख में से हाथी पिरो रहे थे, तो उसे आश्चर्य नहीं हुआ।
हम्म।
वो उसने कहा कि जो भगवान इस छोटे से बरगद के पेड़ में, बरगद के बीज में इतना बड़ा पेड़ पैक कर सकते हैं, वो एक सुई की आँख में से हाथी को भी पिरो सकते हैं। तो भग, श्री कृष्ण का भक्त का मतलब क्या है? हमेशा भगवान पर विश्वास करना, भगवान पर श्रद्धा बनाए रखना, ये भक्त की निशानी है। तो हम लोग भगवान पर श्रद्धा रखते अवश्य हैं, लेकिन अभी हमारा श्रद्धा का स्तर उतना नहीं है जो धीरे धीरे इस श्रद्धा का स्तर हमारा जैसे जैसे हम भक्ति करते हैं वो श्रद्धा का स्तर हमारा बढ़ता है, भगवान पर अटूट विश्वास धीरे धीरे बढ़ता है। तो श्री कृष्ण ने अर्जुन को इसलिए चुना क्योंकि वह उनका भक्त था, और भक्त होने का मतलब यह है भगवान पर अटूट विश्वास, अटूट श्रद्धा। बहुत अच्छा उत्तर दिया शिवन जी। अगला है, सही कथन कौन सा है? निम्नलिखित कथनों में जो कथन सही नहीं है उसका चयन करें। जीव और भगवान दोनों शाश्वत हैं, ये सही है कि गलत है?
गलत है।
गलत।
सही है।
गलत है।
सही है। गलत किसने कहा?
गलत है।
गलत है। गलत है।
गलत है।
सही है।
तो सही करें, इस कथन को सही करें अगर ये गलत है तो।
भगवान शाश्वत है, जीव शाश्वत नहीं है।
जीव शाश्वत नहीं है। अच्छा, अभी हमने दूसरे अध्याय में, अभी हमने दूसरे अध्याय में क्या पढ़ा?
भगवान शाश्वत है।
आत्मा क्या है?
आत्मा शाश्वत
आत्मा अमर है, आत्मा अमर है।
आत्मा अमर है। अमर होने का मतलब क्या है?
आत्मा अमर है। शाश्वत।
शाश्वत।
तो जीव भी शाश्वत हुआ,
हाँ।
हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
हुआ सर।
तो इसका मतलब ये कथन, ये कथन सही है,
सही है।
सही है।
है? अगला देखते हैं। जीव को अपने पिछले जन्म याद नहीं रहते, भगवान को अपने सभी जन्म याद रहते हैं।
हाँ, बात तो
ये भी सही है।
सही है।
एकदम सही है, एकदम सही है।
ये भी सही है, ये भी सही है, बहुत अच्छा।
यह भी सही है।
चलिए, सबका एग्रीमेंट है या गलत है?
एग्रीमेंट, एग्रीमेंट
है।
एग्रीमेंट, ओके, नोट किया जाए।
लॉक किया जाए।
और लॉक किया जाए।
चलिए, जीव भगवान के तुल्य नहीं हो सकता, गलत है सही है?
सही है,
सही है
सही है।
सही है।
भगवान के तुल्य नहीं हो सकता।
सही है।
जीव भगवान के तुल्य नहीं हो सकता, लेकिन कुछ टीकाकार कहते हैं कि मुक्ति के बाद जीव आत्मा जब परमात्मा में मिल जाती है तो भगवान हो जाती है।
नहीं हो सकता।
तो भगवान किसी भी जीव, जीव किसी भी समय कभी भी भगवान के तुल्य नहीं हो सकता, चाहे मुक्ति मिल जाए, चाहे मोक्ष मिल जाए, चाहे कुछ ही हो जाए, लेकिन जीव भगवान के तुल्य नहीं हो सकता।
तो मैं कहना चाहता हूँ कि हम्म,
नहीं हो सकता।
चौथा, भगवान के शरीर और आत्मा जीव के समान ही भिन्न भिन्न होते हैं।
ये
हम्म, भगवान
ये
गलत है।
ये गलत है।
गलत है।
ये गलत है, ये गलत है।
यह गलत है।
तो सही कीजिए इस कथन को।
क्या?
शरीर और आत्मा एक ही होते हैं भगवान के।
आत्मा
भगवान के शरीर और आत्मा एक ही होते हैं। बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा उत्तर दिया। आ, सही उत्तर, भगवान के शरीर और आत्मा जीव के समान ही भिन्न भिन्न होते हैं।
जी के समान ही भिन्न भिन्न होते हैं।
इसका मतलब ये कथन जो है सही नहीं है ना, ये ये कथन गलत है।
नहीं कह सकते ये आत्मा और परमात्मा एक ही चीज़ है।
आत्मा और परमात्मा एक चीज नहीं है। परम आत्मा अलग है और आत्मा अलग है। परमात्मा जो है वो भगवान का ही, भगवान को समझने का एक स्तर है। जैसे आप सूरज को अलग-अलग स्तर पे समझ सकते हैं। सूरज को यदि बहुत ज्यादा डिटेल में समझेंगे तो आपको पता लगेगा कि जैसे अगर मैं कहूं कि धूप जो है वो सूरज है तो आप मानेंगे?
नहीं।
सन, जैसे हम कई बार सुबह उठते हैं कमरे में जब सूरज धूप आ जाती है, सनशाइन आ जाती है, तो हम क्या कहते हैं, भाई सूरज निकल गया। हम बोलते हैं ना सूरज निकल गया। तो धूप जो है वो सूरज का ही भाग है। आ, लेकिन फिर हम कहते हैं जब हम खिड़की खोलकर बाहर देखते हैं तो एक गोला देखते हैं आकाश में, वो भी आ, हम कहते हैं हाँ सूरज देखो वो सूरज है, है ना, उसको भी हम सूरज कहते हैं। और फिर अगर हम और डिटेल में जाते हैं तो वैदिक ग्रंथों के अनुसार सूर्य जो हम आकाश में देखते हैं उसके पीछे एक व्यक्ति है, वो कहते हैं सूर्यदेव। जैसा कि हम Gita में पढ़ रहे हैं कि भगवत Gita का ज्ञान सबसे पहले श्री कृष्ण ने किसको दिया? सूर्यदेव विवस्वान को दिया, है ना।
भगवान सूर्य।
तो सूर्यदेव विवस्वान जो है वो सूरज की फंक्शनिंग के लिए उत्तरदायी हैं। भगवान ने प्रकृति में सूर्यदेव विवस्वान को नियुक्त किया है कि सूरज की फंक्शनिंग को ओवरसी करें, मतलब उसको, उसका देखभाल करें। तो इसी, इसीलिए <clears throat> परमात्मा, तो सूरज को समझने के जैसे तीन स्तर हैं, ऐसे ही भगवान को समझने के भी अलग-अलग स्तर हैं, और परमात्मा उनमें से एक स्तर है भगवान को समझने का। तो जब हम भगवान को परमात्मा के रूप में समझते हैं तो हम ये कहते हैं कि भगवान परमात्मा के रूप में हर जीव के हृदय में विराजमान है, है? लेकिन वही भगवान जो परमात्मा रूप में हर, हर जीव के हृदय में विराजमान है, वो वैकुंठ लोक में भगवान श्री कृष्ण के रूप में निवास करते हैं। तो इस पर हम चर्चा जो है अगले, अगली क्लास में करेंगे, जब हम पांचवा अध्याय शुरू करेंगे। तो सबसे पहला हम भगवान, परमात्मा और ब्रह्म, इन तीनों में अंतर समझाएँगे। तो इसका अंतर आप वहां पर डिटेल में समझेंगे। पर अभी आप ये समझिए कि परमात्मा को समझने का एक स्तर होता है, भगवान को समझने का एक स्तर है, उसे हम परमात्मा कहते हैं, परम आत्मा। क्वालिटेटिवली वो आत्मा के समान ही है, पर शक्ति में और कैपेसिटी में वो काफी अलग है, काफी अंतर है उसमें।
भगवान कब और किन कारणों से अवतार लेते हैं? ये थ्योरेटिकल आंसर देना था इसमें मतलब short answer देना था, इसके ऑप्शंस अवेलेबल नहीं है। तो कौन कौन बता सकते हैं भगवान कब और किन कारणों से अवतार लेते हैं?
हाँ, अधर्मों का नाश करने के लिए।
हाँ जी, बहुत सुंदर। आ, आ, जब जब धर्म की हानि होती है तब आते हैं।
जब जब धर्म की हानि होती है।
और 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 बताइए।
भक्तों का उद्धार करने, दुष्टों का नाश करने, धर्म की स्थापना करने,
भक्तों का उद्धार करने और दुष्टों का नाश करने, बहुत सुंदर। तो धर्म का पतन और अधर्म की प्रधानता जब हो,
धर्म की स्थापना
अधर्म की प्रधानता।
प्रधानता जब होती है।
धर्म की रक्षा के लिए।
हाँ जी, भक्तों का उद्धार करने के लिए, दुष्टों का विनाश करने के लिए, और तीसरा कारण यह है कि फिर से धर्म की स्थापना करने के लिए, है ना।
धर्म की रक्षा के लिए।
इसी कारण से उन्होंने ये महाभारत का युद्ध भी आ, प्लान किया कि भाई जो अधर्म की प्रधानता हो रही थी उस समय उसको हटाने के लिए उन्होंने ये सब काम किया। तो ये आपका उत्तर हुआ इसका। ये तो आसान है, सरल है, सभी लोग भगवत Gita के श्लोक अपनी कक्षाओं में भी पढ़ते हैं, स्कूल में भी पढ़ाया जाता है।
यदा ही धर्म।
हाँ जी, स्कूल में भी पढ़ाया जाता है। पर अब ये जो हम, हाँ जी, यदा यदा ही धर्मस्य, अभी हम जो श्लोक देख रहे हैं वो बड़ा ही महत्वपूर्ण है।
यदा यदा हि धर्मस्य।
जन्म और कर्म दिव्य का अर्थ। ये भग, नौवां श्लोक है चौथे अध्याय का। <clears throat> जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेति तत्वतः त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्म नैति मामेति सोऽर्जुन। इसका क्या उत्तर है? भगवान के जन्म और कर्म को तत्व से जानने का अर्थ समझाएँ। इसका क्या उत्तर है?
श्री कृष्ण का जन्म जो था वो वो भी दिव्य था और उनके कर्म भी दिव्य थे। क्योंकि जब श्री कृष्ण का जब जन्म हुआ तो वो जेल में जब पैदा हुए तो वो मतलब एक विष्णु रूप में चार भुजा, उनके हाथ में अलग अलग, कोई किसी में कृपाण थी, किसी में वो था, मतलब अलग अलग चीजें उनके हाथ में थी।
बहुत सुंदर, आगे चलें। अब बत...
फिर तुरंत
शंख चक्र गदा और पद्म, शंख
हाँ
हाँ पद्म
चक्र गदा और पद्म। कृपाण तो
आयुध थे, चार आयुध थे।
कृपाण
हमारे सिख भाई हैं, उनके हाथ में होती है। विष्णु विष्णु जी के हाथ में शंख चक्र गदा और पद्म।
मुझे याद नहीं फिर एकदम से
पद्मा।
हाँ जी,
फिर वो एक छोटे से बालक के रूप में आ गए एकदम से, मतलब वो इतने दिव्य थे कि उन्होंने अपने आप को एकदम से एक बालक का रूप ले लिया।
हाँ जी, बहुत सुंदर। तो जन्म तो दिव्य आपने एस्टेब्लिश कर दिया, अब कर्म बताइए।
तो इसी तरह से कर्म इसलिए दिव्य थे कि आप सोचिए वो कुछ दो तीन महीने के ही बालक थे और और जो उनके मामा थे उनको मालूम था कि भाई ये मेरा सबसे बड़ा, मतलब मेरे हत्या इसी के हाथ से होनी है।
जी।
तो उन्होंने अपने यहाँ की जो एक राक्षसी थी पूतना, उसको भेजा कि तुम इसको दूध पिलाओगी तो ये मर जाएगा।
हम्म।
तो वो दूध पीते रहे लेकिन पूतना ही मर गई, पूतना ही मर गई।
पूतना ही मर गई, बराबर।
फिर बाद में गोवर्धन पर्वत उन्होंने एक छोटी सी उंगली पे उठाया अपना, तो इसलिए उनके जो कर्म थे वो भी दिव्य हो गए।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। कर्म भी दिव्य हो गए। एक छोटी सी उंगली पे सात दिन तक एक इतना बड़ा पर्वत उठा के रख लिया।
सात दिन तक।
हम मेरे ख्याल दो किलो भी वजन या एक किलो वजन भी छोटी सी उंगली पर दस मिनट भी उठाकर नहीं रख सकते हैं। तो आ, उनके कार्य जो थे और जन्म और कार्य दोनों ही विलक्षण थे। चलिए और बताइए, और क्या समझते हैं? भगवान के जन्म और कर्म दोनों ही दिव्य हैं, अर्थात ये साधारण नहीं है। हाँ, कई बार हम लोग जब आम लोगों से बात करते हैं समाज में तो वो कहते हैं ये भगवत Gita है, महाभारत है, रामायण है, ये तो सब कहानियाँ हैं, किस्से हैं, ये तो माइथोलॉजी है, माइथ मतलब मिथ है, कोई ये सत्य बात नहीं है, ये कोई हुई नहीं थी ऐसी। ऐसा कभी हो सकता है कि कभी कोई एक छोटी सी उंगली पर गोवर्धन पर्वत उठा ले? ऐसा कभी हो सकता है? तो ये सब आर्ग्यूमेंट देते हुए लोग बाग इन सब बातों पर भरोसा नहीं करते हैं। तो इसीलिए भगवान यहाँ कह रहे हैं कि जो इन चीजों को तत्व से नहीं जानता है कि भाई ये कोई साधारण व्यक्ति का काम नहीं है, भगव, साक्षात भगवान करते हैं। तो जो इतने सारे सृष्टियों का निर्माण कर सकते हैं, उनके लिए एक छोटे से पर्वत को उंगली पे उठा लेने में क्या प्रॉब्लम है? तो ये विश्वास और ये श्रद्धा को रखकर जब हम भगवान को भगवान को समझते हैं, इसका परिणाम क्या होता है? इस देह को त्यागने के बाद हमारा पुनर्जन्म नहीं होता है। और भगवान का जन्म दिव्य कैसे? चतुर्भुज विष्णु रूप, वस्त्र आभूषणों के साथ जन्म। भगवान का कर्म दिव्य कैसे? पूतना वध, गोवर्धन लीला जैसी उन्होंने कार्यकलाप किए। राम सेतु का भी उदाहरण आप दे सकते हैं। हम कई बार आर्ग्यूमेंट करते हैं कि जी वो पत्थर डाल के वो पत्थर तो पानी में डूब जाता है, पर उन्होंने जब पत्थर डाला तो तैर रहा था। तो ये तो बहुत ही अजीब सी बात है, ये तो संभव ही नहीं है। अरे भाई, लेकिन ये समझना चाहिए कि भाई जो भगवान इतने बड़े ब्रह्मांडों का निर्माण कर रहा है, तो वहाँ पर जो ग्रेविटी की जो फोर्स है उसका निर्माण भी तो उन्होंने ही किया है। तो यदि वो चाहें तो ग्रेविटी एक्ट करेगी, ग्रेविटी नहीं चाहे तो ग्रेविटी एक्ट नहीं भी करेगी। इस तरह से आप राम सेतु वाला भी आर्ग्यूमेंट आप दे सकते हैं। और भगवान को जब हम इस तरह से समझते हैं, जब हम ये देखते हैं कि कोई इतना शक्तिशाली व्यक्ति है, लेकिन फिर भी वो एक साधारण से जीवों के साथ प्रेम का आदान प्रदान करने के लिए अवतार लेता है और उस साधारण से जीव के आ, आ, साथ व्यवहार करने के लिए उसके लिए छोटी-छोटी सेवाएँ भी उसके लिए करने के लिए तैयार रहता है। जैसे कि अर्जुन के वो पार्थसारथी के रूप में वो ड्राइवर बने, र, र, रथ उनका चलाया। भगवान श्री राम ने आ, किसी दोष ना होते हुए भी अपने पिता की आज्ञा को पूरा करने के लिए चौदह वर्ष का वनवास वनवास स्वीकार किया। तो जब कोई इतना शक्तिशाली व्यक्ति इतनी शक्ति होने के बावजूद भी वो अपने भक्तों के साथ लीला करने के लिए एक सबॉर्डिनेट पोजीशन लेता है, एक तुच्छ पोजीशन लेता है, तो स्वतः ही हमारा हृदय उनके प्रेम से ओतप्रोत हो जाता है। ऐसे व्यक्ति के लिए हम समर्पण का भाव हमारे हृदय में आने लगता है। तो इसीलिए यही प्रेम हमें उन भगवान तक ले जाता है।
तो ये प्रेम का भाव हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं? बार बार भगवान की लीलाओं के बारे में श्रवण करके और उनके बारे में समझकर ही हम अपने हृदय में उनके लिए अपना प्रेम विकसित कर सकते हैं। और अंतिम बात क्या है? यही जो है वो भगवान के अवतार लेने का परम गुह्य कारण है। परम गुह्य कारण से क्या मतलब? जैसे कि हमने पहले के जो श्लोक पढ़े उसमें हमने देखा कि भगवान धर्म की स्थापना करने के लिए यहाँ पर आते हैं। और इसको हमें ये इस तरह से समझना चाहिए कि भगवान धर्म की स्थापना क्यों करेंगे? भगवान धर्म की स्थापना इसलिए करेंगे ताकि समाज में आ, आ, शांति बनी रहे। जब समाज में शांति बनी रहेगी, समाज सुचारू रूप से चलेगा, जब ही अलग अलग जो भक्त हैं वो भगवान की सेवा जो है तरीके से कर सकेंगे और भगवान की भक्ति तरीके से कर सकेंगे। इसलिए ये भगवान के जन्म लेने का कॉन्फिडेंशियल कारण है कि वास्तव में भगवान चाहते हैं कि उनके भक्त जो हैं उनकी भक्ति आराम से करें और जब वे भक्ति आराम से करेंगे तभी वे उन तक वापस पहुँच पाएँगे, तभी उनके दिव्य धाम तक पहुँच पाएँगे। तो ये भगवान के अवतार लेने का गुह्य कारण है, कॉन्फिडेंशियल कारण है। चलिए अब आगे चलते हैं। श्री कृष्ण के व्यवहार का आधार। श्री कृष्ण लोगों के साथ किस आधार पर व्यवहार करते हैं? वे लोगों की इच्छाओं के अनुरूप व्यवहार करते हैं, वो लोगों की निडरता के अनुसार व्यवहार करते हैं, वे लोगों की दक्षता के अनुसार व्यवहार करते हैं, वे लोगों के सामाजिक स्तर के अनुसार व्यवहार करते हैं। तो सही उत्तर क्या देंगे आप?
दक्षता के लिए।
माफ कीजिए।
दक्षता के दक्षता।
दक्षता किसे कहते हैं हरि जी थोड़ा समझाएँ।
लेवल लेवल।
नहीं नहीं जिस जिसमें जितनी जो पोटेंशियलिटीज जितनी रहती है उतनी वो करते हैं।
योग्यता, योग्यता।
योग्यता हाँ जी सर।
अच्छा, तो इसका मतलब ये है कि यदि कोई छोटा बालक है जो बहुत ज्यादा योग्य नहीं है, कार्यकुशल नहीं है, और कोई बड़ा व्यक्ति है जो बहुत ज्यादा योग्य है, कहीं बहुत बड़ा आदमी है, उसे कई चीजें आती हैं करनी, तो क्या भगवान श्री कृष्ण ऐसे व्यक्ति के साथ ज्यादा व्यवहार करते हैं जो ज्यादा टैलेंटेड है और जो कम टैलेंटेड है उसके साथ कम व्यवहार करते हैं?
नहीं, सबको समान भाव से रखते सबको समान भाव से।
सबको समान भाव से रखते हैं, बराबर। तो दक्षता के अनुसार व्यवहार करते हैं, क्या ये सही है कारण?
तो बराबर नहीं है।
समान भाव से रखते हैं।
नहीं, यहाँ पर अ, यहाँ होना चाहिए कि वो उनकी इच्छाओं के अनुसार, भाव के अनुसार कार्य करते हैं, रूप लेते हैं।
हाँ। हाँ हाँ। देखिए ये ग्यारहवें ग्यारहवें श्लोक पर है, थोड़ा सा ध्यान दिया कीजिए कि यहाँ जो हमने यहाँ ये जो हमने श्लोक लिया है, ये ये देखिए ग्यारहवां श्लोक है। तो यदि आप ग्यारहवां श्लोक पढ़ेंगे तो उसमें भगवान कहते हैं ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम्। भाई जो जितना मुझ पर मुझ, मुझे प्राप्त करने की इच्छा रखता है या जो जितना मेरे मेरा शरणागत होता है उसके अनुसार मैं उसके साथ व्यवहार करता हूँ। जो शरणागत ज़्यादा होता है उसके साथ मैं अधिक व्यवहार करता हूँ, जो शरणागत कम होता है उसके साथ मैं कम व्यवहार करता हूँ।
जो
तो इसका सही उत्तर क्या है?
अ, ए वे लोगों की इच्छाओं के अनुरूप व्यवहार करते हैं।
व्यवहार करते हैं। हाँ जी, तो इसका उत्तर है ए।
जी।
<clears throat> एक मिनट,
इच्छा अनुसार।
इच्छाओं के अनुसार वे व्यवहार करते हैं।
इच्छाओं के अनुसार से तो सरेंडर टू मी की हिंदी बननी चाहिए यहाँ।
हाँ, सरेंडर मतलब सरेंडर करने की इच्छा जिसकी है भाई, जिसकी
इच्छा और सरेंडर इच्छा और शरणागति में तो अंतर हो गया।
जिस भाव से सारे लोग मेरी शरण ग्रहण करते हैं, भाव,
हाँ हाँ ठीक।
ये यथा माम प्रपद्यन्ते, हाँ, जिस भाव से, भाव मतलब इच्छा हो गया ना, भाव तो
हम्म या you can say
भावना, जिस भावना से,
One's desire, desire to achieve him.
हाँ जी, जिस किसी की डिजायर कम होगी तो कम रेसिप्रोकेट करेंगे, किसी की डिजायर ज्यादा होगी तो उसके साथ डिजायर रेसिप्रोकेट ज्यादा करेंगे।
ठीक।
एक, एक व्यक्ति अपना पूरा जीवन लगा देता है भगवत Gita का प्रचार करने में, और एक व्यक्ति जो है वो आ, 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 मतलब कभी एक आध महीना कभी कोई श्लोक पढ़ लिया, कभी कोई श्लोक पढ़ लिया, तो दोनों का जो, दोनों का जो कमिटमेंट है, दोनों का कमिटमेंट में अंतर है ना। अब विराट कोहली जिस कमिटमेंट से क्रिकेट खेलता है और आ, एक साधारण बालक कोई स्कूल में कमिटमेंट से क्रिकेट खेलता है, दोनों के कमिटमेंट में अंतर हो गया ना।
हम्म।
तो भगवान भी ये कह रहे हैं कि भाई जो जिस भावना से मेरे साथ शरणागत होता है उसी के अनुसार मैं उसके साथ व्यवहार करता हूं। देव उपासकों की मानसिकता, देव उपासना करने वाले व्यक्तियों की मानसिकता समझाइए। देवताओं की जो उपासना करते हैं उनकी मानसिकता क्या होती है?
सकाम कर्मी और फल में आशा रहती है उनकी।
हाँ जी, इच्छा पूर्ति।
इच्छा पूर्ति।
इच्छा पूर्ति।
जैसे लिस्ट लेके जाते हैं ना हम भगवान के सामने मंदिर में कि जी अच्छी पत्नी दिलवा दीजिए या अच्छा पति दिलवा दीजिए, या मार्क्स अच्छे आ जाएँगे तो इक्यावन रुपए का प्रसाद चढ़ाऊँगा मंगलवार को, या अगर लॉटरी लग गई तो पाँच परसेंट आपके लिए भी रखूँगा।
Transactional.
इस तरह से आ, कई बार हम भगवान के साथ बिज़नेस या व्यापार की भावना से जाते हैं। तो
Begging all the time.
है जी, माफ कीजिए,
We beg all we, we beg all the time. मांगते हैं भगवान।
जनरली यस, हाँ मांगते हैं। तो मांगना मांगना कोई भगवान से ऐसा नहीं है कि कोई गलत बात है, लेकिन यहाँ पर इस श्लोक इस, इस श्लोक का जो थ्रस्ट है वो थ्रस्ट ये है कि जो देवी देवताओं के पास विशेष रूप से जाते हैं उनकी मानसिकता क्या है, उनकी मेंटेलिटी क्या है।
Transactional.
तो देव उपासकों की मानसिकता कामनाओं से भरी होती है।
फल प्राप्त
हाँ जी बोलिए।
फल प्राप्त कर फल प्राप्त करने की इच्छा है।
फल प्राप्त करने की इच्छा है ना। हाँ जी, वे अपनी कामनाओं की पूर्ति के लिए देवताओं को पूजते हैं। श्री कृष्ण भी अपने भक्त की कामनाओं की पूर्ति कर सकते हैं, लेकिन श्री कृष्ण और देवताओं में क्या अंतर है? श्री कृष्ण एक पिता के समान है जो संतान का हित देखकर कामना की पूर्ति करता है। देवताओं की जो मानसिकता है वो ये नहीं होती। देवता तो बिज़नेस, जैसे बिज़नेस डीलिंग्स है, आपने उनके लिए जो सेक्रीफाइस करना था वो किया, अब देवता जो है वो आपको फल देने वाले हैं उस सेक्रीफाइस के बदले। लेकिन भगवान श्री कृष्ण ऐसे नहीं है, वो एक पिता के समान है। मान लीजिए अपने पिता से आप चॉकलेट करने, चॉकलेट की जिद करने लगे कि मुझे तो चॉकलेट खानी है, चॉकलेट खानी है, तो पिता कहेंगे कि भाई ज्यादा चॉकलेट खाओगे तो दांत खराब हो जाएँगे, स्वास्थ्य खराब हो जाएगा। तो पिता जो है वो चॉकलेट देने में आनाकानी करेंगे, है ना। वो ऐसा नहीं है कि आपने मांग लिया और पिताजी को आपने आ, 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 उस, उनकी चापलूसी कर दी या उनके साथ कुछ गिफ्ट उनको दे दिया, तो ऐसा नहीं है कि पिताजी आपको अनकंडीशनली आपको चॉकलेट दे देंगे। तो भगवान श्री कृष्ण एक पिता के समान है जो हित देखकर कामना की पूर्ति करते हैं। वास्तव में उनकी इच्छा क्या है? उनकी इच्छा है नौवें श्लोक में लिखी हुई, उनकी इच्छा ये है कि त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्मा नैति मामेति स्वर्जुना, कि वो मेरी भक्ति करे, मुझसे प्रेम का संबंध स्थापित करे और ताकि वो फिर मुझ तक वापस आ सके। तो भगवान जो है वो स्वयं आपको अपने पास बुलाने के लिए इच्छुक रहते हैं, देवताओं की ऐसी कोई इच्छा नहीं रहती है। अगला देखते हैं, चार वर्णों का विभाजन का आधार। ये तेरहवें श्लोक पर आधारित था प्रश्न। चार वर्णों के विभाजन भगवान किस आधार पर करते हैं?
गुण और कर्मों के आधार पर।
हाँ बहुत सुंदर, थोड़ा समझाइए गुण और कर्मों के आधार पर से क्या मतलब है?
जैसे इन्होंने चार
ब्राह्मण
हाँ बोलिए।
गुण चार इन्होंने चार श्री कृष्ण ने चार वर्ण वर्ण बनाए हैं जैसे वर्ण एक तो ब्राह्मण हो गए एक क्षत्रिय हो गए एक वैश्य हो गए एक शूद्र हो गए।
बहुत सुंदर।
लेकिन इसमें इसमें ऐसा भी है जैसे श्री कृष्ण ने बताया है कि ये तो उनके एक तरह से उनके गुण हो गए कि मतलब ये आगे लेकिन कर्म में अब कई बार ऐसा भी होता है कि एक बच्चा है वो उसने जन्म तो ब्राह्मण परिवार में लिया है लेकिन उसके जो कर्म है वो एक तरह से क्षत्रिय हैं क्षत्रिय के कर्म है।
हम्म हम्म।
तो वो अगले जन्म में हो सकता है वो क्षत्रिय उसमें मतलब उसके कर्म चेंज हो गए क्योंकि
हम्म हम्म। अच्छा।
वो क्षत्रिय परिवार में भी जन्म ले सकता है भले ही वो पहले मतलब उसका पहला जन्म वो है ब्राह्मण है लेकिन वो क्षत्रिय में भी जन्म ले सकता है।
हम्म। हाँ नहीं, थोड़ा सिंपल करके रखते हैं अभी इसको, अभी थोड़ा वर्णों को मिक्स नहीं करते हैं। अभी पहला उत्तर यह है कि भगवान वर्णों का विभाजन गुण के आधार पर करते हैं और कर्म के आधार पर करते हैं, है ना।
कर्म के आधार पर।
गुण क्या हुए? गुण हुए सत्वगुण, रजोगुण, तमोगुण, बराबर।
जो।
हाँ जी हाँ हाँ
तो जो जो व्यक्ति मूलतः बेसिकली सात्विक है, ज्यादा सत्वगुण उसके अंदर है, तो ऐसे व्यक्ति को ब्राह्मण का कार्य करना चाहिए, क्योंकि ऐसा व्यक्ति जो है वो अपनी मेंटेलिटी में, अपनी थिंकिंग में आध्यात्मिक जो बातें होती हैं उनके लिए नेचुरली बहुत ज्यादा इंक्लाइंड रहता है। These are called intellectual class. Intellectual class मतलब deep thinking, spiritual thinking, higher thinking is easy for them because they have been gifted. उनको इस प्रकार का शरीर दिया गया है, इस प्रकार की मानसिकता भगवान के द्वारा दी गई है। कैसे दी गई है? उनके पूर्व जन्म के कर्मों के अनुसार।
कर्मों के अनुसार।
फिर दूसरा वर्ण हो गया क्षत्रिय। क्षत्रिय के गुण कौन से होते हैं? राजसिक होते हैं और सत्व सात्विक होते हैं। तो ये सात्विक गुणों और राजसिक गुणों का कॉम्बिनेशन रहता है। इसमें ब्राह्मण के पास तो सत्व ज्यादा होता है, लेकिन क्षत्रिय के पास थोड़ा सा उसके अंदर रजोगुण मिक्स रहता है। फिर तीसरा हो गया वैश्य। वैश्य जो है जो आ, आ, क्या काम करते हैं? वैश्य मेनली धन से संबंधित काम करते हैं, बैंकिंग, बैंक, व्यापार, व्यापार हो गया, वाणिज्य हो गया, गौ गौ पालन हो गया, इस प्रकार के कार्य वे करते हैं।
व्यापार धंधा व्यापार धंधा।
तो इनका जो मेनली जो इंक्लिनेशन होता है वो राजसिक होता है और थोड़ा बहुत तामसिक। और तीसरे जो चौथे श्रेणी के कौन से हो गए? वो हो गए शूद्र। शूद्र मूलतः इनका जो मानसिकता रहती है, जो गुण रहते हैं, वो रहते हैं तमोगुण। तो चूंकि ये बहुत ज्यादा इंटेलेक्चुअली इंक्लाइंड नहीं होते हैं, तो इनका जो मेन कार्य रहता है वो मेनली रहता है श्रमिक, श्रम करना, लेबर क्लास। ये दूसरे क्लासेस को, जो ऊपर की जो तीन क्लासेस हैं, उनको सपोर्ट करने का मेनली कार्य करते हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि ये जन्म के आधार पर है।
ये जो गुण उनको भगवान उनके पूर्व जन्म के कर्मों के अनुसार उनको देते हैं, ये उनके आधार पर है। और इन गुणों के आधार पर वे अपने कर्मों का चुनाव करते हैं। <clears throat> ये जो अलग अलग व्यक्ति हैं, या ज़्यादा सुखी वे उन्हीं कार्यों को करने में रह सकते हैं जिनके अनुरूप उनको भगवान ने गुण दिए हैं। तो ये चार वर्ण हो गए। इनका आ, मतलब है ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र।
हम्म।
इनका विभाजन का आधार है गुण और कर्म। ब्राह्मण सतोगुणी क्षत्रिय रजोगुणी और सतोगुणी वैश्य रजोगुणी और तमोगुणी और शूद्र हुआ तमोगुणी मूलतः। और मनुष्य समाज में क्रमिक विकास के लिए इस प्रणाली की रचना की गई है। तो ये, जैसे ये श्लोक कहाँ कब आया है? श्लोक ये आया है ग्यारहवें श्लोक के बाद। ग्यारहवें श्लोक में भगवान कहते हैं कि भाई जो जैसे मेरे ऊपर सरेंडर करता है वैसा मैं उसके साथ व्यवहार करता हूँ। तो जो व्यक्ति भगवान के प्रति ज़्यादा अगर प्रेरणा उनके प्रति रखता है, प्रेम अधिक अधिक रखता है, तो अगले जन्म में उसको उसी हिसाब से जन्म मिलता है।
हम्म।
या तो उसे शूद्र का शरीर मिलेगा या वैश्य का शरीर मिलेगा या क्षत्रिय का शरीर मिलेगा या ब्राह्मण का शरीर मिलेगा। तो यदि किसी व्यक्ति को शूद्र का शरीर मिलता है और वह वर्णाश्रम धर्म के अनुसार अपने कर्तव्यों का पालन करता रहता है तो उसे अगले जन्म में वैश्य का शरीर मिलने के लिए वो पात्रता उसकी बन जाती है। तो इस प्रकार से शूद्र से वैश्य वैश्य से आप ये समझिए क्षत्रिय क्षत्रिय से ब्राह्मण और फिर ब्राह्मण से फिर वह ज्ञान योग की सीढ़ी पर चढ़कर धीरे धीरे अपना ध्यान योग, फिर उस तरह से फिर भक्ति योग, इस तरह से आगे बढ़ता है।
हम्म। हम्म।
तो ये जो वर्ण है, इनका क्रमिक विकास के लिए इस प्रणाली की रचना की गई है। तो ये ये इस इस श्लोक को आप इस तरह से समझ सकते हैं। <clears throat> ठीक है, आगे चलते हैं। कर्म, विकर्म और अकर्म ये क्या है? इनकी परिभाषा के और उदाहरण के साथ समझाएँ।
हाँ, बोलिए।
कर्म क्या है? कर्म की परिभाषा बताइए।
जो शास्त्रोचित कार्य है प्रभु जी।
जो कर्म
हाँ, जो शास्त्रोचित कार्य हैं उनको हम क्या कहते हैं? कर्म कहते हैं।
कर्म।
जो फल की इच्छा से जो फल की इच्छा से किए जाते हैं वे कर्म कहलाते
हाँ, कोई भी आप कोई भी आप कर्म करते हैं वो किसी ना किसी फल की प्राप्ति के लिए ही करते हैं। जैसे आप इस समय भगवत Gita सुन रहे हैं तो आप आप आपके मन में इच्छा है कि भाई हाँ आपको भगवान के प्रति जानकारी अधिक मिले, या आप सुबह रसोई में परिवार के लिए जब नाश्ता इत्यादि तैयार करती हैं तो वह भी इस इस फल की इच्छा के लिए कि भाई सबका पेट भर जाए, सबकी भूख शांत हो जाए।
हाँ?
तो फल की इच्छा जो है वो गलत नहीं है, लेकिन फल की इच्छा से आसक्ति हो जाना वो गलत है। <clears throat> तो अब मैंने यहाँ आपको बताया कर्म जो है वो शास्त्रोचित कार्य। अब उदाहरण क्या है? जैसे क्षत्रिय का कर्म क्या हुआ? क्षत्रिय की ड्यूटी क्या हुई? शास्त्र के अनुसार समाज को सुरक्षा प्रदान करना। ये उदाहरण हो गया। विकर्म विकर्म की परिभाषा क्या है? माफ़ कीजिए। विकर्म क्या है?
बुरे कार्य करना।
बुरे कार्य करना, यानी कि जो शास्त्र के अनुसार अनुसार ना हो, ऐसे कार्य। उसका उदाहरण बताइए।
कोई भी गलत काम करना, चोर डाकू बन जाना,
हाँ चोर डाकू बन जाना मतलब किसी की संपत्ति हड़प लेना, है ना?
हड़प लेना।
बिना आपका अधिकार नहीं है, लेकिन आप संपत्ति हड़प लें, चोरी कर लें, डाका डाल लें, इसको विकर्म कहेंगे। तो मैंने विकर्म का जो उदाहरण दिया है, वो दिया है पशु की हत्या करना या किसी का, किसी की हत्या कर देना, है ना?
हम्म।
ये एक विकर्म है, एक गलत कार्य है। और अकर्म क्या है?
कर्म नहीं करना।
माफ़ कीजिए।
कर्म नहीं करना कुछ।
हाँ अकर्म एक तरह, एक उसकी परिभाषा कर्म ना करना भी है, पर यहाँ हम जिस संदर्भ में पूछ रहे हैं अकर्म आ, वो बताइए, वो, वो अकर्म तो कर्म का अपोजिट हो गया, जो हमने यहाँ कर्म बोला है कि कार्य करना, अकर्म का मतलब कार्य ना करना।
फल की इच्छा से कर्म ना करना, अकर्म।
हाँ फल में फल फल फल
भगवत समर्पित कर भगवान के समर्पित होकर कर्म करना।
आध्यात्मिक आध्यात्मिक चेतना से कार्य करना।
हाँ आध्यात्मिक चेतना से कार्य करना। आध्यात्मिक चेतना से में क्या होता है, हम फल से आसक्ति नहीं रखते हैं,
निष्काम निष्काम
निष्काम निष्काम भाव।
निष्काम भाव से, निष्काम भाव से, कर्तव्य की भावना से करते हैं, है ना?
निष्काम भाव से कर।
कर्तव्य की भावना से करते हैं। अभी आ, अभी अगर हमें कोई कार्य, मान लीजिए कोई कार्य हमारे आ, को अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन कर्तव्य ये कहता है कि हमें वो कार्य करना चाहिए, आ, तो यदि हम वो कार्य करते हैं निष्काम भाव से कि भाई वो कार्य हमें अच्छा लग रहा है, नहीं लग रहा है, इसका फल हमारे हमारे को बेनिफिट देगा नहीं देगा, उस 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 सब भाव से ऊपर होकर मात्र ड्यूटी समझकर, है, कर्तव्य समझकर वो कार्य करते हैं, उसे आध्यात्मिक चेतना में किया गया कार्य करना कहते हैं। और ऐसा कार्य क्या कहलाता है? अकर्म कहलाता है। अब उसका उदाहरण क्या है? देश की सुरक्षा के लिए शत्रु की हत्या करना। अभी हमने विकर्म विकर्म के बारे में जब चर्चा करी तो हमने देखा कि भाई हत्या करना एक विकर्म है, लेकिन देश की सुरक्षा करने के लिए हायर अथॉरिटीज के निर्देश पर जब हम वो कार्य करते हैं तो वही कार्य जो है वो अकर्म हो जाता है, वो आ, वो आध्यात्मिक हो जाता है।
वो ड्यूटी बजानी।
अभी हाँ जी, तो हमने यहाँ पर अभी इस इस श्लोक में ये जो चर्चा हुई थी सोलहवें श्लोक में, आ, किम कर्म किम अकर्मेति कव्योप्यत्र मोहिता, है? अकर्म में कर्म का उदाहरण क्या पढ़ा था हमने?
डॉक्टर का डॉक्टर का दिया था
डॉक्टर डॉक्टर का दिया था।
डॉक्टर वाला डॉक्टर वाला।
हाँ।
यहाँ अकर्म का क्या मतलब है? अकर्म का मतलब है जो अभी माता जी ने थोड़ी देर पहले बोला, भाई कार्य ना करना, वो वो अकर्म हो गया।
हाँ।
तो अकर्म में कर्म, अकर्म, कर्म का मतलब क्या है? यहाँ प्रतिक्रिया आना है, जो आपको बुरी प्रतिक्रिया आती है। तो अकर्म में कर्म मतलब अगर कोई डॉक्टर देखे कि भाई कोई रोगी मर रहा है और वो जानता है कि भाई एक्स वाई जेड दवाई देकर उसको बचाया जा सकता है, फिर भी वो उसका उपचार नहीं करता है, इसको क्या कहते हैं? अकर्म में कर्म है, नेग्लिजेंस ऑफ ड्यूटी। हम्म और दूसरा कर्म में अकर्म। कर्म में अकर्म मतलब यहाँ अकर्म क्या है? यहाँ अकर्म है कि उसकी कोई प्रतिक्रिया आपको नहीं मिलेगी, लेकिन कर्म क्या कर रहे हैं आप? युद्ध करने का कार्य कर रहे हैं, हत्या करने का कार्य कर रहे हैं। तो देश की सुरक्षा करने के लिए शत्रु की हत्या करना, ये हो गया अकर्म में, सॉरी कर्म में अकर्म।
इसका फल हो गया ना इसका मतलब।
हाँ देखिए, हाँ कर्म मतलब कार्य और अकर्म मतलब कोई उसका फल नहीं मिलेगा, कोई उसका ना अच्छा फल मिलेगा ना बुरा फल मिलेगा, फल से रहित रहेगा, आध्यात्मिक हो जाएगा वो कार्य।
कार्य। कोई फल नहीं मिलेगा ना बुरा फल मिलेगा फल से रहित। हम्म हम्म।
हरे कृष्णा।
हाँ जी,
गुरुजी मैं बोल सकता हूँ कुछ?
हाँ बोलिए, बोलिए प्रभु जी।
बाकी आपकी परमिशन से बाकी सब संतों की परमिशन से जितना मेरे को समझ में है, अकर्म का मतलब होता है कर्म करना पर उसके लिप्त नहीं होना उसमें। बिना कर्म में लिप्त हुए जो कर्म किया जाता है वो अकर्म, बिना आसक्ति के वो अकर्म।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। आसक्ति, आसक्ति न रख। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
Thank you, thank you Guru ji giving me permission.
हाँ जी, Thank you ji, thank you. आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने का मार्ग कौन सा है? प्रत्यक्ष प्रमाण द्वारा, शब्द प्रमाण द्वारा, अनुमान प्रमाण द्वारा, प्रयोगशाला में प्रयोग द्वारा।
वीडियो
शब्द प्रमाण द्वारा।
माफ कीजिए।
शब्द प्रमाण द्वारा, शब्द प्रमाण के द्वारा।
अच्छा, शब्द, शब्द प्रमाण क्या होता है मनीष जी?
डायरेक्टली आप किसी अच्छे गुरु से जब ये सुनते हैं तो that is what you directly hear from a spiritual bonafide teacher जो आपको सिखाता है, जो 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 कुछ लिखा है वो भगवान की तरफ से ही आ रहा है, तो उसी पर हम लोग श्रद्धा और विश्वास रखते हैं, तो that is what we हम लोग ये एक्सेप्ट करते हैं।
हम्म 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 चलिए, शब्द प्रमाण का कोई आम जीवन से कोई उदाहरण बता सकते हैं?
शब्द प्रमाण का आम जीवन से।
आम जीवन से कोई उदाहरण बता सकते हैं? डेली लाइफ से।
Follow the right order.
शास्त्रों का
Follow the right order, okay.
Right order.
हम्म।
जैसे कोई डॉक्टर ने आपको दवाई दे दी तो हम उसको बिल्कुल एकदम विश्वास के साथ खाते हैं दवाई।
हाँ करेक्ट करेक्ट डॉक्टर ने हाँ विश्वास रखते हैं करेक्ट।
हाँ जैसे पैरासीटामोल बता दी, आप आप दुकानदार के पास जाके ये तो नहीं पूछते कि जी इसमें सही सॉल्ट मिला हुआ है, कौन सी फैक्ट्री से बनी है, आप मतलब उसकी पूरी जाँच पड़ताल तो नहीं करते, आप तो विश्वास करते हैं कि डॉक्टर ने बताई है, ये खाकर मैं ठीक हो जाऊँगा।
हम्म। करेक्ट करेक्ट।
<clears throat> है ना? प्रत्यक्ष प्रमाण क्या होता है? प्रत्यक्ष प्रमाण क्या होता है?
ऑब्वियस
हाँ जी सॉरी
ऑब्वियस प्रत्यक्ष।
obvious yes obvious but uh, can you give a little more detail? Uh, uh,
जो जो हम अपनी सेंसेस से पता लगाते हैं पता लग
जो अब जो जो हम अपनी सेंसेस से पता लगाते हैं बहुत बढ़िया। तो सीइंग is believing प्रत्यक्ष प्रमाण वाले लोग क्या बोलते हैं?
जो हमने देखा है।
सीइंग is बिलीविंग है मान लीजिए मैं किसी साइंटिस्ट को बोलूँ कि भगवान श्री कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत अपनी उंगली पे उठा लिया था तो साइंटिस्ट क्या कहेगा? साइंटिस्ट कहेगा आपने देखा है?
नॉनसेंस
नॉनसेंस आपने देखा है? आपने तो नहीं देखा उठाते हुए देखा है? आपने किसी ऑथराइज्ड व्यक्ति मतलब आपने आ, क्या आपने कानों से इस इस चीज़ को किसी प्रॉपर व्यक्ति से सुना है? तो तो ये जो सीइंग is believing वाले जो लोग हैं वो जब तक अपनी आँखों से अपनी इंद्रियों से चीज़ों को चेक ना कर लें वो बात को मानते नहीं है है ना? लेकिन शब्द प्रमाण में हम अथॉरिटी से अगर हमने वो चीज़ सुनी है तो हम उसे एक्सेप्ट करते हैं बाय ओनली उसका वर्ड हम एक्सेप्ट करते हैं। अच्छा अनुमान प्रमाण क्या होता है? अनुमान प्रमाण।
इन्फ्रेंस
इन्फ्रेंस इन्फ्रेंस इन्फ्रेंस इन्फ्रेंस तो प्रत्यक्ष प्रमाण में जो हमें अनुभव प्राप्त होते हैं उन्हीं अनुभवों का प्रयोग करते हुए हम अनुमान प्रमाण मतलब अनुमान लगाते हैं कि ये बात ऐसे रही होगी ऐसे हुआ होगा।
अंदाजा अंदाजा लगाना अंदाजा लगाना।
अनुमान प्रमाण का एग्ज़ाम्पल क्या है?
Like reaching Muzaffarnagar in three hours from Noida.
हाँ वो भी है वो भी है वो भी है बहुत बढ़िया हाँ।
और भी कोई मतलब it can be a recipe also it can be a recipe also.
It can be recipe हाँ।
मृग मृग तृष्णा
मृग तृष्णा हाँ मृग तृष्णा कैसे हुआ अनुमान प्रमाण?
मृग तृष्णा नहीं गलत है।
हाँ जी तो अनुमान प्रमाण का एग्ज़ाम्पल हाँ बताइए।
जैसे आपने कोई जैसे अर्थक्वेक आया होगा Then you see structures इतर उतर हो गए हैं then you make a deduction it must have been an earthquake which caused that devastation.
हाँ जी। हम्म। Correct that is also an अनुमान प्रमाण। पर जो एग्जांपल मैं आपके सामने हाँ।
मैं या आपने वो आपने एक एग्जांपल दिया था कि डार्विन थ्योरी के हिसाब से हाँ, पूर्वज जो थे हमारे बंदर थे तो हम लोगों ने वो एश्यूम कर लिया।
हाँ। हाँ वो हाँ तो डार्विन ने अभी कोई बंदर होते देखा नहीं उसने कि कोई ह्यूमन बीइंग जो है वो बंदर में कन्वर्ट हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म
ऐसा उसने देखा नहीं है। उसने सिर्फ़ एक ये अंदाज़ा लगाया है कि भाई आ, ऐसे ऐसे हो सकता है कि पहले हमारे पूर्वज बंदर रहे हों धीरे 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 वो ह्यूमन बीइंग में कन्वर्ट हो गए हों। ये उसकी एक थ्योरी थी थ्योरी ऑफ़ इवोल्यूशन। तो ये थ्योरी जो है ये अनुमान प्रमाण का एग्ज़ाम्पल है। अनुमान जो है गलत भी हो सकते हैं। अनुमान अवश्य नहीं है कि वो ठीक हो। अनुमान गलत भी हो सकते हैं। इसी तरह से प्रत्यक्ष प्रमाण भी गलत हो सकते हैं। प्रत्यक्ष प्रमाण गलत कैसे हो सकते हैं? जैसे मैंने आपको उदाहरण दिया था कि भाई यदि मैं कोई आ, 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 अगर नींबू खाने के बाद संतरा खाऊं तो संतरा मुझे मीठा लगेगा। लेकिन अगर चीनी खाने के बाद मैं संतरा खाऊं तो संतरा मुझे खट्टा लगेगा। तो अगर मैं वही वही संतरा एक बार मुझे खट्टा लगता है एक बार मुझे मीठा लगता है तो यानी कि मेरी जो सेंसेस हैं वो मुझे कभी कभी धोखा दे सकती हैं। सेंसेस पर हमेशा विश्वास नहीं किया जा सकता। तो इस तरह से हमने ये जानकारी अच्छा शब्द प्रमाण ठीक है, इसका इसका हमें कॉन्फिडेंस कैसे हो? शब्द प्रमाण ठीक है जो हम शास्त्रों में पढ़ रहे हैं उस पर कॉन्फिडेंस कैसे हो?
उसका मतलब है कि वो गुरु परंपरा से आती है तो गुरु शिष्य से बताता है शिष्य दूसरा शिष्य गुरु से बता गुरु शिष्य परंपरा
हाँ।
लिटरेचर लिटरेचर।
से।
नहीं वो तो ठीक है वो अगर ठीक है मैं आपसे कहता हूँ जी एक्स वाई जेड किताब जो है वो गुरु परंपरा के अनुसार लिखी गई है। है? लेकिन मैं कॉन्फिडेंस कैसे हो कि वो, वो वास्तव में ठीक है? वो वास्तव में ठीक है इसका वेरीफाई कैसे करें वैलिडेट कैसे करें?
अपने अनुभव के आधार
तो पहले सुना होगा ऐसे या पहले एक्सपीरियंस किया होगा?
ए, एक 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 मिनट मंजू मंजू आंटी जी कुछ बोल रही हैं मंजू आंटी जी कुछ बोल रही हैं। हाँ जी बोलिए माता जी।
हाँ, ये इसमें आपने बताया है कि हम लोग पहले तो प्रमाणिक गुरु की आवश्यकता है।
हाँ जी।
अगर अगर उसके बाद शास्त्र जो हमारे होते हैं वो भी प्रमाणिक शास्त्र है। और उसके बाद क्या है हम उस उन सबसे सीखने के बाद अपने अनुभव हमारे जो अनुभव है उसके आधार पर उसका आंकलन करें।
हाँ जी। हाँ।
आवाज़ नहीं आ रहा है।
हाँ बिल्कुल।
और संशय होते हैं उसके बाद हम प्रमाणिक गुरु से उसकी चर्चा करें।
उस हाँ। हाँ हाँ माता जी बिल्कुल ठीक कहा। मैं रिपीट करता हूँ आपकी आवाज़ थोड़ी धीरे आ रही थी तो मैं रिपीट कर देता हूँ। माता जी कह रही हैं कि सबसे पहले तो प्रामाणिक गुरु होना चाहिए जैसे कि हरीश जी भी बोले अभी। आ, उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि जब हम उस ज्ञान पर पालन करते हैं चलते हैं तो हमें उसका अनुभव ज्ञान यदि कहता है कि आपको ऐसा करने से मन की शांति मिलती है आपके जो अनर्थ हैं जो बुरी आदतें हैं वो कम हो जाती हैं तो वास्तव में क्या आपको ऐसा देखने को मिलता है? आप ऐसा अनुभव करते हैं? तो प्रामाणिक गुरु से ज्ञान प्राप्त करने के बाद जब हम चलते हैं हमें उसका अनुभव वैसा ही होता है जैसा कि ज्ञान बताता है तब हमें उस पर विश्वास होने लगता है। जैसे कि कोई डॉक्टर आपको बताता है कि ये वाली दवाई ले लीजिए तो आप ठीक हो जाएँगे। तो आप डॉक्टर को चैलेंज नहीं करते हैं कि यार तुम क्या बात क्या बात कर रहे हो, या दवाई ये ठीक है कि नहीं है, इसमें सही सॉल्ट मिला है कि नहीं मिला है, सही फैक्ट्री में बनी है, आप चैलेंज नहीं करते हो, आप दवाई लेते हो। लेकिन जब दवाई लेने के बाद जब आप ठीक हो जाते हो, तब आपका डॉक्टर पर विश्वास बनता है, डॉक्टर की नॉलेज पर विश्वास बनता है। तो इस तरह से ये शब्द प्रमाण है, ये भगवत Gita जो हम पढ़ रहे हैं, इसके दिशा निर्देश के अनुसार जब हम अपना जीवन ढालने लगते हैं तो हमें रिज़ल्ट मिलते हैं, हमें मन की शांति मिलती है, हमारे अनर्थ दूर होने लगते हैं, और वो रिज़ल्ट जो है वो भगवत Gita में दर्ज किए गए हैं, लिखे गए हैं कि भाई ऐसा ऐसा इसी स्टेज से आप गुजरेंगे। तो जब आप शब्द प्रमाण की प्रामाणिकता, यदि वो प्रामाणिक गुरु से आई है, परंपरा से आई है, और उस पर आप जब आप चलते हैं तो आपको उसका उसी के अनुसार जैसा कि में बताया गया है फल आपको मिलता है। तो ये आ, सही उत्तर क्या है? शब्द प्रमाण के द्वारा है। तो ये शब्द प्रमाण, प्रत्यक्ष प्रमाण और अनुमान प्रमाण तीनों के बारे में हमने अच्छा रिवीजन किया। <clears throat> सही विकल्प चुने। युद्ध स्थल, गांडीव धनुष, कौरव, इसमें बताइए तो सरल है मेरे ख्याल सभी लोगों ने ठीक किया है जिन्होंने भी उत्तर लिखे हैं। कौन सा उत्तर सही है?
गांडीव धनुष सही है।
सी।
सी। तो समझा सकते हैं कैसे सही है ये? कैसे सही है? और श्लोक श्लोक में क्या लिखा था? चौबीसवां श्लोक है चौथे अध्याय का, ये सही विकल्प सही कैसे है, थोड़ा बताएँगे? कौन एक्सप्लेन कर सकता है?
कैसे नहीं समझा।
लाल पाँच पड़े।
उत्तर आपने सही दिया है, उसकी चिंता ना करें, सी सही उत्तर है, ये आपने सही बताया है, सही उत्तर सी है, लेकिन थोड़ा समझा सकते हैं? कौन समझा सकते हैं? चौबीसवां श्लोक क्या था? थोड़ा चौबीसवां श्लोक पे ध्यान दीजिए। चौबीसवां श्लोक क्या था? उसका हाँ, यज्ञ की भावना से कर्म करो।
यज्ञ की भावना से कर्म करो। हम्म कर्म करो।
और यज्ञ का क्या मतलब है?
यज्ञ में जो हम लोग आहुति देते हो तो आध्यात्मिक आहुति होनी चाहिए मतलब हाँ,
नहीं नहीं, यज्ञ यज्ञ का यज्ञ का क्या मतलब है?
त्याग
युद्ध करना,
नहीं,
त्याग
करना सैक्रिफाइस हाँ त्याग करना
त्याग, त्याग। कौन बोला त्याग?
सेक्रीफाइस,
त्याग करना
त्याग कौन बोला?
सेक्रीफाइस,
त्याग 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 की भावना।
त्याग, त्याग कौन बोला?
त्याग की भावना याद आ।
हाँ, तो ये मतलब त्याग की भावना से कर्म करोगे तो वो कर्म क्या हो जाएगा?
यज्ञ।
आध्यात्मिक हो जाएगा।
आध्यात्मिक हो जाएगा, है। तो यज्ञ का मतलब यह क्या है कि यज्ञ का मतलब है त्याग। तो अर्जुन के लिए ये बात कैसे सटीक बैठती है? अर्जुन को क्यों बता रहे हैं भगवान?
क्योंकि ये अर्जुन
यज्ञ की परिभाषा में उनको किया ना साबित।
हाँ।
यज्ञ में तीन चीजें चाहिए, यज्ञ स्थल, और यज्ञ करने के लिए आहुति देने के लिए सामग्री और देने वाला।
हाँ। यंत्र यंत्र चाहिए।
हाँ जी।
हाँ, आहुत आहुति चाहिए, यंत्र चाहिए, यज्ञ की जगह हाँ।
हाँ, और देने वाला, आहुति देने वाला।
हाँ जी। तो तो भगवान क्या कह रहे हैं चौबीसवें श्लोक में, यदि त्याग की भावना से, यज्ञ की भावना से आप कार्य करेंगे तो उसमें आ, यज्ञ, वो जो स्थान है, वो जो उसका वहां पर आहुति देने का जो यंत्र है, आहुति देने वाला जो है और आहुति जो है, ये समस्त सारी की सारी चीजें जो है वो आध्यात्मिक हो जाती हैं,
ये हाँ जी। हाँ। हाँ जी। हाँ जी। हम्म, ये यज्ञ बन जाएगा,
आध्यात्मिक
है ना।
युद्ध भी यज्ञ बन जाएगा।
युद्ध भी यज्ञ बन जाएगा और उसका जो गांडीव धनुष है वो यज्ञ का यंत्र बन जाएगा और जो आहुति वहां देगा वो भी आध्यात्मिक हो जाएगी,
यज्ञ बन जाए, यंत्र बन जाए।
हाँ जी।
है ना। तो ये चौबीसवें श्लोक का अर्थ है। और फिर हमने इसके दो एग्जाम्पल दिए थे कि भाई हमने आपसे पूछा था चाकू जो है वो आध्यात्मिक है या भौतिक है?
जी। अगर जो चाकू किसी डॉक्टर ने मतलब सर्जरी के लिए यूज किया है तो वो आध्यात्मिक हो गया है, और चाकू किसी गुंडे ने किसी का मर्डर करने के लिए यूज किया है तो वो
हाँ। हाँ, या आप इसे दूसरे सरल भाषा में पूछें, चाकू अच्छा है या चाकू बुरा है?
हम्म।
डिपेंड करता है किसने यूज किया है और किस भावना से यूज किया है, है ना।
जैसा उसके कारण भावना से यूज किया है।
अगर चोर ने इस्तेमाल किया है तो गलत भावना से इस्तेमाल किया होगा तो वो बुरा है, चाकू बुरा है। लेकिन अगर कोई संत व्यक्ति ने, किसी सज्जन ने किसी अच्छे कार्य के लिए उसका इस्तेमाल किया है तो वही अच्छा हो गया, वही आध्यात्मिक हो गया। तो यही बात यहाँ भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को समझा रहे हैं कि देखो युद्ध में तुम हत्या जरूर कर रहे हो, लेकिन यदि तुम यज्ञ की भावना से करोगे तो यही कार्य जो है, यही युद्ध जो है वो तुम्हारे लिए आध्यात्मिक हो जाएगा, पूजा हो जाएगी, एक ये, एक ये वर्शिप हो जाएगी आपके लिए, ये तुम्हारी मुक्ति का कारण हो जाएगा, ये तुम्हें भगवान तक ले जाएगा, यही कार्य।
किस चेतना से आध्यात्मिक
हालांकि साधारण दृष्टि से देखा जाए तो हत्या है, लेकिन आध्यात्मिक है, क्योंकि त्याग की भावना से, एक कर्तव्य की भावना से ये कार्य किया जा रहा है। चलिए, कर्म करने की कला। जो कर्म डैश भावना से किया जाता है वह डैश बन जाता है। त्याग भौतिक, भोग आध्यात्मिक, त्याग आध्यात्मिक, त्याग दिव्य। बताइए।
ये तो वही है सी, त्याग और आध्यात्मिक।
त्याग आध्यात्मिक सी।
त्याग आध्यात्मिक। वैसे इसमें डी भी सही हो सकता है, मैंने गलत लिख दिया वो, ये क्वेश्चन मेरे से थोड़ा गलत गलत डिजाइन हो गया, जल्दी में मैं रिवाइज नहीं कर पाया। तो जिसने सी आंसर दिया है और जिसने डी आंसर दिया है, दोनों को सही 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 मार्क्स मिलेंगे।
हाँ, वो था राइट।
तो जो वर्क काम त्याग की भावना से किया जाता है वह आध्यात्मिक हो जाता है। अभी हमने थोड़ी देर पहले ही डिस्कस किया है। सही उत्तर त्याग आध्यात्मिक। त्याग करने का परिणाम क्या होता है?
त्याग करने का परिणाम क्या होता है? कोई भी कार्य आप त्याग की भावना से करते हैं, इसका परिणाम क्या होता है?
अपने को खुशी होती है कि चल दूस- दूसरे के लिए हमने
बीच भी
सारे हमारे कर रहे हैं।
कुछ काम किया।
हाँ, भीतर से संतुष्टि, भीतर से संतुष्टि।
संतुष्टि।
और, और भी कुछ सही है या?
हम्म।
ये पाप कर्मों से मुक्ति सारे
और सभी सभी विकल्प सही है।
हाँ, सभी विकल्प सही हैं।
सभी सभी सही है।
पाप कर्मों से मुक्ति मिलती है और हम भगवान की तरफ बढ़ते हैं, हम भगवान की ओर बढ़ते हैं, दिव्यता की ओर अग्रसर होते हैं।
भौतिक अग्रसर अग्रसर।
तो सही, सभी विकल्प सही हैं। ये तीसवें में ये सभी यज्ञ करने वाले यज्ञों का अर्थ जानने के कारण पाप कर्मों से मुक्त हो जाते हैं। यज्ञों के फल रूपी अमृत को चक्कर परम दिव्य आकाश की ओर बढ़ते हैं। अमृत को, अमृत चखना मतलब क्या? अमृत चखना मतलब भीतर से संतुष्टि होना, हायर टेस्ट, ऊंचा स्वाद,
हम्म। हम्म। हम्म।
है ना। तो सही उत्तर सभी विकल्प सही हैं। बहुत बढ़िया, बड़ा अच्छा कर रहे हैं आप लोग, मुझे बड़ी संतुष्टि मिल रही है आपके उत्तर सुन के। सभी यज्ञों से होने वाली आध्यात्मिक प्रगति एक समान होती है। हाँ, इसमें थोड़ा सा आ, कुछ लोगों ने उत्तर गलत दिए हैं, मतलब आ, सभी यज्ञों से, सभी यज्ञों से होने वाली प्रगति समान होती है, सही है गलत है स्टेटमेंट?
ये तो गलत है।
गलत है।
गलत गलत है।
गलत है, गलत है। तो कैसे कह सकते हैं आप भगवत Gita के आधार पर जरा बताइए। अब तो आप पढ़ चुके हैं भगवत Gita चौथा अध्याय, किस श्लोक को कहेंगे?
तो कुछ श्लोक तो नहीं बट कुछ यज्ञ जो हम लोग कर्म कांडी के हिसाब से करते हैं तो अपने फ्रूटिव एक्टिविटीज के लिए तो वो तो आध्यात्मिक नहीं है।
हम्म। हम्म।
हमें कुछ आशा रहती है उसमें कि हम ये यज्ञ करेंगे तो हमें ये फल मिलेगा तो वो तो आध्यात्मिक नहीं है।
<clears throat> हम्म। हम्म।
तो इस तरह से सभी यज्ञ जो हम लोग करते हैं मे बी वो सब आध्यात्मिक नहीं होते, आध्यात्मिक प्रगति प्रगति के समान नहीं होते हैं।
हम्म। हाँ, उनमें दोनों जो सभी जो, हाँ बताइए।
देवी दे देवी देवी देवताओं को जो की जाती है
हम्म।
वो आध्यात्मिक नहीं होगी पूरी तरीके से।
पूरी तरीके से आध्यात्मिक नहीं होगी, लेकिन आध्यात्मिकता की ओर ले जाएगी आपको।
और जो हाँ
आप कोई गलत, आप कोई गलत काम नहीं कर रहे हैं, कोई पाप नहीं कर रहे हैं, आप
हाँ पूरी पूरी तरीके से उसमें फ्रूट की इच्छा है ना तो पूरी तरीके से आध्यात्मिक नहीं होगी जो भगवान को की गई है वो पूरी तरीके से आध्यात्मिक होगी उसमें कर्म की इच्छा नहीं होगी।
इच्छा रहती है, इच्छा रहती है, लेकिन हाँ। बिल्कुल बिल्कुल, उसमें, उसमें फल, फल की, फल से आसक्ति नहीं होगी। <clears throat> तो देखिए तैंतीसवां श्लोक आप बोल सकते हैं, यहाँ भगवान कह रहे हैं द्रव्य यज्ञ से ज्ञान यज्ञ श्रेष्ठ है।
हम्म।
है, यहाँ दो यज्ञों की कंपैरिजन कर रखी है उन्होंने, है तो यहाँ तुलना की
करेक्ट करेक्ट
हम्म हम्म हम्म।
है कि द्रव्य यज्ञ से ज्ञान यज्ञ श्रेष्ठ है। तो ये जो यज्ञ हैं ये परिणाम भी अलग-अलग देते हैं और आ, टाइम भी अलग अलग लगता है इन इनसे परिणाम मिलने में।
श्रेष्ठ।
इनसे परिणाम मिलने में डिग्री डिग्री और टाइम डिग्री और ड्यूरेशन डिग्री और ड्यूरेशन दोनों अलग अलग रहते हैं हर यज्ञ में।
पैर बंद होंदे ठंड होनी।
हम्म।
तो जो भक्ति का जो यज्ञ है, जो भक्ति का आप करते हैं, इसमें परिणाम भी शीघ्र मिलते हैं और परिणाम भी टॉप मोस्ट मिलता है।
शाम को छे का टाइम है साढ़े छे
हम्म।
पर, परिणाम भी टॉप मोस्ट मिलता है है ना?
बजा देंदे।
तो इसका सही उत्तर यह है कि बी आंसर है गलत की स्टेटमेंट गलत नहीं है। सभी यज्ञों से होने वाली आध्यात्मिक प्रगति एक समान नहीं होती है, ये सही स्टेटमेंट है। आगे चलते हैं। गुरु से ज्ञान प्राप्त करने की योग्यता,
આમાં આવતું તો ભૂલી ગયા આપણે.
ये तो आसान होना चाहिए। किसी गुरु से आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने की क्या योग्यताएँ होनी चाहिए? तीन योग्यताएँ हैं। आपने पढ़ी विनम्र भाव है, ऐसा नहीं है कि ए गुरु जरा मुझे भगवत Gita का चौथे अध्याय का पैंतीसवां श्लोक समझा दे, जरा मेरे पास आ।
વિનમ્ર ભાવ.
जिज्ञासा।
हाँ, दूसरा जिज्ञासा, परिप्रश्नेन, हाँ जी, और
जिज्ञासा।
सेवा भाव,
सेवा भाव।
सेवा का भाव रखना चाहिए है भगवान
सेवा भाव।
सेवा, गुरु की सेवा कर, सेवा करके।
गुरु, हाँ, गुरु की छोटी मोटी सेवा से भी जो वास्तव में प्रामाणिक गुरु हैं वो प्रसन्न होते हैं, और जब प्रसन्न होते हैं तो हृदय से वो शिष्य को आध्यात्मिक ज्ञान की कुछ ऐसी बातें बताते हैं जिससे शिष्य जो है वो शीघ्र प्रगति, शीघ्र प्रगति करता है।
And now we learn one more animal, um, camel, camel,
माफ कीजिए।
हरे कृष्णा गुरु जी,
हाँ हाँ ताऊ जी बताइए,
ऊंट, ऊंट.
मैं आपसे परमिशन लेके यहाँ ऐड करना चाहता हूँ कि जिज्ञासु भी काम नहीं चलता, हमको पात्र बनना होता है।
बोलिए जी, बोलिए। हाँ जी, हाँ हाँ, वो उ-
Okay, Kishan,
जब तक
उन्हीं पा,
what is a horse called?
पात्र हाँ जी जी
उन्हीं पात्रताओं की बात यहाँ पर वो चौंतीसवें श्लोक में कर रहे हैं।
हाँ जी
तद विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया।
No, God.
हाँ जी,
तो पात्र बनने, पात्रता ही यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं, वो पात्रता क्या होनी चाहिए।
Kishan, see my petu?
तो तीन, तीन पात्रता यहाँ चौंतीसवें श्लोक में बताई है। पहली है विनम्रता, दूसरी है आध्यात्मिक विषयों के बारे में जिज्ञासा करना, और तीसरी है गुरु की सेवा करना। तो पात्रता के ये तीन मानक भगवान यहाँ पर चौंतीसवें श्लोक में
Kishan, now remember what you learned in school. At night you have to tell me, na?
Can you mute if you are talking to someone else?
Hmm?
Thank you ji, thank.
या ओके। <clears throat> हाँ जी, किस ज्ञान से भौतिक कर्म भस्म हो जाते हैं? किस ज्ञान के होने पर हमारे भौतिक कर्म अग्नि में भस्म हो जाते हैं? आत्मा का ज्ञान, परमात्मा का ज्ञान, आत्मा और परमात्मा का ज्ञान तथा उनके बीच का संबंध, कोई विकल्प सही नहीं है।
कौन सा विकल्प सही है इसमें? कौन सा ऑल्टरनेटिव सही है?
C C C
I think C C C.
C very good. Can you explain can you explain कोई एक्सप्लेन करेंगे डिटेल में?
C C
आत्मा का ज्ञान होने का मतलब क्या है?
Self realization
I am not this body.
That is या दैट कौन बोला, किसने बोला I am not this body?
सेल्फ
Prabha ji?
हाँ जी।
self realization
हाँ, self realization is maybe what you are saying is in English version of आत्मा का ज्ञान, self realization. But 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 in at ground level सरल भाषा में इसे कैसे समझेंगे? तो प्रभा जी ने बिल्कुल सही उत्तर दिया, हम शरीर नहीं, हम शरीर नहीं है।
body and
चलिए अब आगे चलते हैं। हम शरीर नहीं है, इससे क्या मतलब है?
मैं आत्मा हूँ।
नहीं नहीं, वो तो वो एडिशन हो गया, मैं आत्मा हूँ, ठीक है।
मैं आत्मा हूँ।
उससे आगे मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ, इससे इसका क्या मतलब है?
शरीर मर सकता है लेकिन आत्मा नहीं, आत्मा तो आगे चल जाती है।
हम
आप दूसरा
चलिए वो ठीक है,
हम हम
आत्मा,
रियलाइजेशन।
परमा हम परमात्मा का अंश हैं।
हाँ नहीं नहीं, वो वो अभी आगे चलेंगे, अभी अभी रुकिए, अभी आत्मा पर रुकिए जरा, परमात्मा को अभी बीच में मत, थोड़ा दो मिनट बाद लेकर आएँगे। हम शरीर नहीं है, हम आत्मा है, इसका मतलब क्या है? अगर किसी बच्चे को आपको समझाना है या किसी आ, आ, सरलता से यदि इसको समझाना है तो कैसे समझाएँगे?
जीव परमात्मा का अंश है।
नहीं नहीं, मैंने कहा ना जी अभी परमात्मा को दो मिनट बाद लेकर आएँगे, अभी सिर्फ आत्मा और शरीर पे चर्चा करेंगे। हम शरीर नहीं है, हम आत्मा है।
ये जो
हाँ जी,
क्योंकि ये शरीर जड़ है।
जो शरीर है ये उत्पन्न होता है, मरता है,
हाँ जी,
इसके चेंजेस आ जाती हैं from from birth to death he goes through growth, decay and death.
हाँ, या No no, that that is okay,
Whereas Atma does not do that. Atma is uh, such a
जिस power से ये शरीर चल रहा है।
that is हम्म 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 नहीं नहीं, देखिए मैं समझाता हूँ। देखिए देखिए, जब हम भौतिक वस्तुओं के प्रति आसक्ति हमारी रहती है, इसका मतलब हम शरीर के लेवल पे कार्य कर रहे हैं। और जब हमारी आसक्ति आध्यात्मिक वस्तुओं के प्रति रहती है, इसका मतलब हम आत्मा के स्तर पर कार्य करते हैं। इस बात को समझना कि मैं इस बात को कितना समझा हूँ कि मैं शरीर नहीं हूँ, आत्मा हूँ, इसका पैमाना क्या है? आध्यात्मिक कार्यों के प्रति आकर्षण, आध्यात्मिक कार्यों के प्रति आसक्ति, इसका मतलब यह है कि आप अब आत्मा के स्तर पर कार्य कर रहे हैं। और भौतिक वस्तुओं के प्रति आसक्ति, धन के प्रति आसक्ति है, नाम के प्रति आसक्ति, पावर के प्रति आसक्ति, जब आपको ये चीजें बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करती हैं, बहुत ज्यादा आपको पुश करती हैं, पुल करती हैं, इसका मतलब आप शरीर के स्तर पर कार्य कर रहे हैं। तो आत्मा का ज्ञान, आत्मज्ञान होने का मतलब क्या है? आत्मज्ञान का होने का मतलब यह है कि मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ। ये आत्मज्ञान का पहला चरण है।
और मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्मा हूँ, ये अलग अलग डिग्रीज में हम लोग समझ सकते हैं। जो आपने अभी थोड़ी देर पहले बोला सेल्फ रियलाइजेशन, सेल्फ रियलाइजेशन का मतलब क्या कि मैं आत्मा हूँ। इसका इंडिकेशन कैसे मिले? इसका इंडिकेशन कैसे मिले? इसका इंडिकेशन ये है, मटेरियल की तरफ अट्रैक्शन कम होना और स्पिरिचुअल की तरफ अट्रैक्शन बढ़ना, ये इस चीज का अट्रैक्ट इंडिकेशन है। और परमात्मा का ज्ञान, अभी जैसे आप लोगों ने कईयों ने बोला कि भाई मैं आत्मा हूं, पर ये आत्मा आई कहां से? आत्मा आई परमात्मा से, ये परमात्मा का अंश है, परमात्मा का ही एक भाग है। तो ये जानकारी होना कि मैं आत्मा हूं और मैं परमात्मा का अंश हूं, ये है आत्मज्ञान का पूरा अंडरस्टैंडिंग। और इस ज्ञान के होने पर हमारे भौतिक कर्म अग्नि में भस्म हो जाते हैं। हैं, भौतिक कर्म जो है वो भस्म हो जाते हैं, हमें कोई कर्म रहता नहीं है। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है सी। <clears throat> आगे चलते हैं।
अगर बेटा आत, आत्मा और शरीर दोनों रह दोनों रहते तो इकट्ठे हैं ना?
हाँ बोलिए। हाँ जी। <clears throat> आत्मा शरीर में रहता है, आत्मा शरीर का,
आत्मा आत्मा शरीर में रहता है मतलब दो, हैं तो दोनों इकट्ठे एट ए टाइम। तो वो कि
हाँ इस, इस समय, इस समय इकट्ठे हैं। जब आप
वो किस लेवल पे वो किस लेवल पे काम कर रहा है?
हम्म।
कभी आत्मा के लेवल पे काम कर रहे होते हैं, कभी शारीरिक लेवल पे काम कर रहे होते हैं, कभी मटेरियल की तरफ ज्यादा ध्यान होता है, कभी आध्यात्मिक ध्यान ज्यादा होता है।
हाँ वो चेतना, कॉन्शियसनेस, चेतना, वो, वो निर्भर करता है चेतना से।
हाँ
जब शरीर जोर मारता है तो भौतिकता के स्तर पर वो कार्य करने लगता है। जब आत्मा जोर मारती है तो, क्योंकि शरीर के जो वो जो आकर्षण है वो आत्मा को अपना पूर्ण रूप से कार्य करने में उसको बाधा डालते हैं।
डिवीजन ऑफ वर्क हो गया ना बेटा, रहते तो दोनों इकट्ठे ही हैं।
नहीं, रहते तो इकट्ठे हैं, रहते तो इकट्ठे हैं, लेकिन आत्मा जो है वो, आत्मा जो चेतना है हमारी, जो चेतना वो कहाँ से आती है? वो शरीर के माध्यम से, शरीर के माध्यम से हम देखते हैं ना पूरे, पूरी बाहर की दुनिया को। <clears throat>
ठीक है।
अच्छा नहीं तो इतनी देर लगा तो बड़ा टाइम आया।
जैसे, जैसे कृपा करके जो लोग, जो लोग डिस्कशन में भाग नहीं ले रहे हैं वो कृपा करके म्यूट कर लें, माफ कीजिए, जो डिस्कशन में भाग नहीं ले रहे हैं वो म्यूट कर लें।
जनानी
<clears throat> तो जैसे हम लोग, हाँ बताइए माता जी।
प्रभु जी शरीर नश्वर है, शरीर तो नश्वर है, आत्मा शाश्वत है।
ਇੰਨੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਪੰਜ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਕੋਰਸ ਖਾਣਾ।
हाँ जी,
शरीर नश्वर है,
आत्मा शाश्वत है।
आत्मा शाश्वत है।
हाँ जी,
तो यही दोनों का प्रमाण है कि जो नश्वर है वो तो चेंजेबल है, खत्म होने वाली है।
हाँ जी,
और लेकिन जो आत्मा है वो परमानेंट चीज़ है, वो हमेशा रहने वाली है।
हाँ जी।
तो दोनों एक साथ एक दूसरे के साथ रहते हैं, लेकिन वो दोनों है अलग है अलग भैया, दोनों चीज़ अलग अलग हैं।
हाँ हाँ। हाँ दोनों अलग अलग हैं, वो साथ रहते हैं, उसी उसी का तो उसी वजह से तो समस्या होती है कि जो चीज़ हमारा जो वास्तविक स्वरूप है वो आध्यात्मिक है।
आत्मा है, बिल्कुल।
हाँ हाँ हमारा जो वास्तविक स्वरूप है वो आध्यात्मिक है, वो प्योर है, लेकिन इस समय वो शरीर के अंदर कैद है। वो एक ऐसे हाँ वो एक ऐसे वातावरण में है, वो एक ऐसे वातावरण में है जो उसके लिए स्वाभाविक नहीं है।
और वही उसी का
तो उस वातावरण का जब तक असर आत्मा पर रहता है, आत्मा जो है उसके असर के कारण गलत कार्य करती है।
आपने बताया ना आत्मा का ज्ञान जो ए लिखा हुआ है कि भाई इसका पता कैसे लगे कि आत्मा के लेवल पे काम कर रहे हैं या शरीर के लेवल पे काम कर रहे हैं।
हाँ जी।
मैं उसके जो उसके जवाब में कह रहा हूँ कि दोनों रहते तो इकट्ठे ही हैं, लिहाजा अलग अलग
हाँ।
હાલ આઈપેડ
कभी कभी वो काम करता है, कभी वो काम करता है। समटाइम
બે મિનિટ.
देखिए अगर मैं अपने हाथ में मोबाइल फ़ोन पकड़ के रखा है
हाँ।
तो मोबाइल फ़ोन मेरे हाथ में रहेगा।
बिल्कुल ठीक है, मगर आत्मा भी साथ ही है ना बेटा वो। ठीक है, इस समय आध्यात्मिक लेवल पे काम नहीं कर रहे हैं आप।
चलिए हम इस इस बात का उत्तर जो इस बात की जो चर्चा है वो थोड़ा सा अलग कर लेंगे, क्योंकि अभी समय को देखते हुए मुझे आगे के भी कार्यक्रम करने हैं, इसमें आपको समझाने में थोड़ा समय लगेगा।
Okay okay.
हाँ जी।
ભાઈ છે.
दे, देखिए हाँ जी, जो लोग अभी डिस्कशन में नहीं है वो थोड़ा म्यूट करके रखें।
हर्षिन।
दिव्य ज्ञान प्राप्त करने के लिए किन तीन योग्यताओं की आवश्यकता होती है?
અરે અરે.
दिव्य ज्ञान प्राप्त करने के लिए आ, किन तीन योग्यताओं की आवश्यकता होती है?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
यस प्रभु जी बताइए।
प्रभु जी शास्त्रों में श्रद्धा होनी चाहिए पहली तो।
बढ़िया,
और इसे प्राप्त करने के लिए तत्परता होनी चाहिए। आदमी को समर्पण भाव होना चाहिए कि मैं इसे प्राप्त करके रहूँगा।
बहुत सुंदर
जय ध्रुव भगवान ध्रुव भक्त ध्रुव में थी भक्त प्रहलाद में थी।
जी,
और तीसरा इंद्रियों पर नियंत्रण होना चाहिए।
बहुत सुंदर। तो तीनों ही उत्तर आपने बिल्कुल सही दिए। शास्त्रों में श्रद्धा होनी चाहिए, समर्पण की भावना होनी चाहिए। समर्पण की भावना से क्या मतलब? ऐसा नहीं कि भाई आ, दो दिन किया और तीसरे दिन भाग गए। समर्पण रहना चाहिए, कमिटमेंट रहना चाहिए। है तो भगवत Gita के लिए आप पढ़ने आते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं, तो थोड़ा समर्पण का भाव रखना चाहिए कि भाई हाँ, अधिक से अधिक समय दिया जाए, मन लगा के पढ़ाई की जाए, मन लगा के समझा जाए, और जो बताया जा रहा है अधिक से अधिक उस पर पालन करने का प्रयास किया जाए। तो ये समर्पण हो गया। ऐसे ही तो समर्पण दिखाई देता है, है ना। इंद्रियों पर नियंत्रण होना चाहिए। <clears throat> चलिए अगला देखते हैं। यज्ञ पूर्ण कब होता है? कोई भी यज्ञ पूर्ण तब होता है जब वह डैश उद्देश्य से किया जाए।
आध्यात्मिक।
आध्यात्मिक, भौतिक, फल प्राप्ति के लिए या भावनात्मक। तो ये बात हम काफ़ी अभी तक चर्चा कर चुके हैं कि कोई भी यज्ञ पूर्ण जब होता है जब वह आध्यात्मिक उद्देश्य से किया जाता है।
हम्म।
तो सही उत्तर इसका यह है आध्यात्मिक। चलिए अब हम अगला अपना पड़ाव लेते हैं। Gita के ज्ञान में व्यावहारिक व्यवहार व्यवहारिकता, मतलब Gita हम पढ़ रहे हैं लेकिन उसका व्यवहारिक उपयोग कैसे करें आम जीवन में, उसको देखने का दृष्टिकोण हमारा कैसा हो, एक प्रश्न लेकर हम इस पर थोड़ी सी चर्चा करेंगे। तो प्रश्न ये है, आपका एक मित्र हाल ही में एक तीर्थ कर कर आया है। वह आपसे मिलने आता है और शिकायत करता है कि तीर्थ में उस मंदिर के व्यवस्थापकों को देख, उसने उस मंदिर के व्यवस्थापकों को देखा कि वे लोगों को पैसा लेकर जल्दी दर्शन करने की अनुमति दे रहे हैं। उसने कहा कि यह प्रथा अनुचित है। वो जानता है कि आप Gita के छात्र हैं तो आप उसे कैसे समझाएँगे? तो आपने देखा होगा कई बार मंदिर वगैरह दर्शन करने जाते हैं आप लोग तो लंबी लंबी लाइनें लगी होती हैं। और आ, कई बार ऐसा अरेंजमेंट होता है कि आप अगर X Y Z amount donation में दें तो आपको एक छोटी लाइन में लगा दिया जाता है जहाँ से वे आ, आपको दर्शन जो है वो जल्दी से करने को मिल जाए। तो टेम्पल्स में, मंदिरों में ये जो प्रथा है वो उचित है या अनुचित है, उस पर आपके विचार जानने के लिए ये प्रश्न है। मतलब आप क्या कहेंगे अपने मित्र को कि ये प्रथा उचित है या अनुचित है, और Gita के चौथे अध्याय के किसी श्लोक के आधार पर आप उसे कैसे समझाएँगे? मैं श्लोक संख्या आपको बता देता हूँ। ये श्लोक है ग्यारहवां श्लोक। ये यथा माम प्रपद्यन्ते ताम तथैव भजाम्यहम्। तो कैसे आप इसे अपने मित्र को बताएँगे? <clears throat> कोई टिप्पणी, कोई टीका?
प्रभु जी कहेंगे कि जिस आदमी ने धन दिया है उसके पूर्व जन्मों के कर्मों के आधार पर उसे धन मिला है और वो उस धन का उपयोग इस काम के लिए कर रहा है तो अनुचित नहीं है, ठीक है।
हम्म।
आपको नहीं मिला।
अनुचित नहीं है।
हाँ जी।
अच्छा चलिए, आपका वोट उचित के लिए है।
हाँ जी, उचित के लिए।
चलिए, और कोई उचित वाले?
हाँ उचित है क्योंकि वो भाव है तो भगवान को मालूम है कि इसका भाव अच्छा है तो उसको जल्दी दर्शन दे देंगे और मतलब उसको वो पैसे वाली लाइन में वो पैसा है तो उसमें आ जाए और उसको दर्शन दे देंगे जल्दी कि इसका भाव अच्छा है और जिसका भाव नहीं है उसको लाइन में खड़ा रह के भगवान प्रतीक्षा कराते हैं।
हम्म। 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 अच्छा चलिए, खैर मैं आपको उचित वाली कैटेगरी में मानता हूँ। आपने जो कारण बताया है मैं उससे थोड़ा सा सहमत हूँ, थोड़ा सा असहमत हूँ, पर और उत्तर लेते हैं अभी, और उत्तर लेते हैं। आपने उचित बोला है, ठीक है, और कोई उत्तर?
आई थिंक भगवान मतलब जैसे आप भक्त व्यवहार करता है, जैसे उन्होंने ज्यादा पैसे दे के दर्शन जल्दी लिया है तो उस तरह से भगवान उसको लाभ या फल देंगे।
हम्म।
लेकिन वो भी है कि द्रव्य ज्ञान से अपना
हम्म।
ज्ञान वो ज्यादा ऊपर है, तो आपको द्रव्य के, हाँ, द्रव्य यज्ञ से ज्ञान यज्ञ ऊपर है, तो आपको फल उस तरह से मिलेगा।
द्रव्य यज्ञ। हम्म। हम्म।
मतलब it depends कि आपको जल्दी दर्शन चाहिए, ठीक है, तो आपको जिस तरह से फल मिलेगा वो थोड़ा अलग रहेगा जब आप अपनी रेगुलर लाइन से अगर जाते हो तो।
हम्म। तो उचित है, मतलब आप भी उचित की, उचित का समर्थन करेंगे, उचित है?
आ, <laughs> ठीक है, उचित मतलब फल अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन ठीक है उचित, मतलब आजकल तो ये ट्रेंड है तो हाँ फल के लिए अच्छा ठीक है ठीक है हाँ करेक्ट करेक्ट
नहीं, फ, फल फल की बात नहीं हो रही यहाँ पे, यहाँ पे यहाँ फल की बात नहीं हो रही, यहाँ तो व्यवस्था की बात हो रही है कि मंदिर में ऐसी व्यवस्था होती है तो ये उचित है या अनुचित है?
व्यवस्था की बात हो रही
या अनुचित है।
व्यवस्था है तो फिर तो उचित ही है।
हाँ उचित में ही आएगी।
व्यवस्था है तो उचित। चलिए, माता जी ने थोड़ा पॉलिटिकली करेक्ट आंसर दिया कि भाई व्यवस्था है तो उचित ही है। चलिए, मंजू मंजू माता जी कुछ बोल रही थी।
भैया मैं कह रही थी कि ये अनुचित है।
अच्छा बताइए, समझाइए थोड़ा।
जैसे भगवान ने भी कहा है कि द्रव्य यज्ञ से ज्ञान यज्ञ उचित है, ज्यादा अच्छा है।
अच्छा।
तो हमको वो द्रव्य द्रव्य को यूज करना, हम लोग अपने आप को एक अहंकारवश दिखा रहे हैं कि हम लोग इतना पैसा दे सकते हैं तो हम दर्शन कर लेंगे सबसे पहले।
हाँ। नहीं, कोई व्यक्ति मतलब अहंकार के वश ना दे, देता हो, उसके पास वास्तव में समय कम हो, आ, उसको किसी कार्य के लिए जल्दी जाना हो, उसके बाद आज, हाँ बताइए।
ये भैया हाँ, ये कर्म अकर्म विकर्म इन सब के जो कहानी आ गई ना, वो कर्म और अकर्म की, कभी कोई चीज उचित है कभी अनुचित है।
नहीं, कोई व्यक्ति अगर, किसी व्यक्ति के पास अगर धन है और उसने वो धार्मिक कार्यों को करते हुए उसने वो धन का अर्जन किया है और वो उसका उपयोग भगवान के मंदिर में दान देकर थोड़ा सा शीघ्रता से दर्शन प्राप्त करना चाहता है, तो उसमें अनुचित क्या है?
इस तरह
उसकी भावना भी, उसकी भावना भी अहंकार नहीं है, वो उसके पास वास्तव में समय की कमी है, वो समय उसके पास कम है आज, उसको हॉस्पिटल में अपनी बीमार पत्नी को देखने जाना है, मान लीजिए एक्स वाई जेड एक कोई भी कारण।
भैया वो वो वैसे भी वैसे भी दान कर सकता है भैया, वो वैसे भी दान कर सकता है।
हाँ ठीक है।
और जब हमने हमने समझ लिया कि परमात्मा सब जगह है,
हाँ हाँ।
और मेरा अपना मानना, मेरा पर्सनल मानना ये है कि मैं ये जान समझती हूँ कि परमात्मा हर जगह है, उसको सिर्फ मैं वहां जाके उसके दर्शन करके और मुझे अगर मैं दान दे सकती हूँ तो मुझे अवश्य देना चाहिए।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
लेकिन इस, इस भावना से कि मैं दान दूं तो मुझे भगवान के दर्शन हो, तो मुझे ये ठीक नहीं लग रहा है।
अच्छा, नहीं उसमें मैं वही जानना चाह रहा हूँ ना, ठीक क्यों नहीं लग रहा है आपको?
हाँ, मुझे ये अपने अंदर में अहंकार
देखिए,
हाँ एक मिनट, माता जी को कंप्लीट करने दीजिए।
महसूस है इस मैं अपनी अपनी शान दिखाने के लिए कि मेरे पास धन है, मैं इसलिए दान दे रही हूँ, इसलिए मैं दर्शन कर रही हूँ।
हाँ, मैं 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 तो आपसे कह रहा हूँ ना कि कोई व्यक्ति, कोई केस ऐसा भी तो हो सकता है ना कि वो शान दिखाने के लिए ना कर रहा हो।
या वो वो अलग बात हो जाती। मैं अपने ऊपर अप्लाई करने की कोशिश करके बता रही हूँ आपको कि ये कहीं ना कहीं भावना आएगी बाहर आने के बाद कि मैंने इतना दिया था।
हाँ। हाँ, मैं मैं आप मैं आपको एक परिस्थिति ये बता रहा हूँ कि कोई व्यक्ति है जेन्युइनली उसके पास समय कम है, जेन्युइनली उसके पास समय कम है और वो लाइन में लगकर प्रतीक्षा नहीं कर सकता है और कोई इमरजेंसी है उसके सामने और वो भगवान के दर्शन करना चाहता है, उसकी इच्छा है।
जी।
और यदि एक सुविधा मंदिर के व्यवस्थापकों ने ऐसी कर रखी है कि आप अधिक डोनेशन देकर इस सुविधा का लाभ ले सकते हैं, तो उसमें अनुचित क्या है? मैं तो एक कारण आपसे या यहाँ पर जो उपस्थित भक्त हैं उनसे जानना चाह रहा हूँ।
हाँ, भाई परिस्थिति अलग अलग हो सकती है। मेरा मानना ये है आ, कि मुझे उचित नहीं लग रहा है।
हाँ ठीक है, मतलब आपका आपको वैसे उचित नहीं लग रहा है, लेकिन अभी हमें कोई कोई ठोस, हाँ ठोस कारण हमें नहीं मिल पाया आपसे।
मुझे भरोसा है। जी।
चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। और कोई उत्तर?
जो वो टिकट भी खरीद रहा है या जो वो दर्शन भी ले रहा है, अगर जो वो किसी प्रॉपर रिसिप्ट के थ्रू ले रहा है कि भाई मुझे पर्ची कट गई है, ये तो धर्मार्थ में ही पैसा जा रहा है, उसकी ट्रस्ट में जा रहा है पैसा, तो वो भी किसी अच्छी कार्य के लिए यूज कर रहे हैं वो लोग, या वो गरीबों को खाना खिला रहे हैं, या उन्होंने वृद्धाश्रम खोले हुए हैं।
हम्म। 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 हम्म हम्म। बराबर बराबर।
तो मेरे को लगता है कि ये बिल्कुल उचित है।
हम्म।
आजकल at the time of 2020 this is the best thing.
जी जी, चलिए चलिए चलिए
अगर जो मैं अपनी जगह रख के सोचूँगी तो मैं डेफिनेटली उस टिकट को खरीदूँगी और मैं दर्शन करूँगी।
चलिए अभी हाँ बताइए।
हेलो हरे कृष्ण हरे कृष्ण प्रभु जी।
हाँ बताइए प्रभु।
हाँ हरे कृष्ण प्रभु जी आ, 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 धन और संपत्ति से भगवान नहीं खरीदा जा सकता है भगवान दिल से खरीदा भगवान
नहीं नहीं, भगवान खरीदने नहीं जा रहा है, वो वो दर्शन करने जा रहा है, भगवान खरीदने नहीं जा रहा है।
अरे पण दिल से
खरीदना कहाँ लिखा है? खरीदना कहाँ लिखा है? यहाँ तो लिखा है दर्शन करने जा रहा है, वो खरीद थोड़ी रहा है। भगवान के दर्शन करने जा रहा है, उनका श्रृंगार देखने जा रहा है या उनकी आरती देखने जा रहा है, जो भी है।
इसका आंसर तो नोटा है, नोटा।
<laughs> नन ऑफ the above.
तो बड़ी।
नहीं वो अभी हमने विकल्प दिया नहीं है, नोटा का विकल्प नहीं है, उचित है या अनुचित का ही विकल्प दिया है, या नोटा का विकल्प नहीं है। <laughs> चलिए समय को देखते हुए मैं मैं अपना मैं इसका जो हमारे संस्था में जो इसके उत्तर दिए जाते हैं, एक स्टैंडर्ड सा आंसर है, मैं वो वो देता हूं आपके लिए। देखिए, भगवान सबके लिए समान है, किंतु उनकी समानता पत्थर की तरह नहीं है। वे पात्रता देखकर भक्तों के साथ अपना आदान प्रदान करते हैं।
जो अधिक सेवा करता है उसके साथ वे अपने प्रेम का उसी अनुपात में व्यवहार करते हैं। कोई धन देकर, कोई समय देकर, कोई सेवा देकर सेवा कर सकता है। सेवा देकर मतलब श्रम कर कर सेवा कर सकता है। तो सेवा देने का मतलब या प्रेम की अभिव्यक्ति करना सिर्फ़ धन धन दिखाकर ही संभव नहीं है। धन से भी आप प्रेम की अभिव्यक्ति कर सकते हैं, लेकिन समय देकर भी आप प्रेम की अभिव्यक्ति कर सकते हैं, श्रम देकर भी आप अभिव्यक्ति कर सकते हैं। कोई व्यक्ति उसके पास यदि धन है, भगवान की कृपा से अगर वो धनवान है और वो भगवान का अपना धन देकर यदि वो सेवा करना चाहता है तो वो वैसे भी कर सकता है। कोई समय देकर, कोई निर्धन है लेकिन समय देना चाहता है भगवान के लिए तो वो वो भी सेवा कही जा सकती है। कोई श्रम कर सकता है भगवान के लिए, कोई कार्य कर सकता है तो वो भी सेवा कही जा सकती है। तो सेवा के कई कई रूप हैं, मतलब यज्ञ है, ये भी त्याग है ना। कोई धन देकर त्याग कर सकता है, कोई समय देकर त्याग कर सकता है, कोई श्रम देकर त्याग कर सकता है। तो भगवान का आशीर्वाद केवल उनके लिए नहीं है जो बड़े बड़े दान देते हो, केवल उनके लिए नहीं है कि भाई आपने दान दिया, यदि आपने दान सही भावना से नहीं दिया, अहंकार की भावना से दिया, जैसा कि अभी माता जी कह रही थी, तो ऐसा दान देना वो उचित नहीं है। लेकिन कई लोग दान जो है वो अच्छी भावना से भी दे सकते हैं। तो जल्दी दर्शन का अर्थ मतलब ये नहीं है कि ज्यादा आशीर्वाद मिलेगा, कि जी आपने दो मिनट बाद ही दर्शन कर लिए या दर्शन लेकर ही आपको आशीर्वाद मिलता है, ऐसा कोई आवश्यक नहीं है। आप किस भावना से दर्शन कर रहे हैं, आप किस डिग्री से दर्शन कर रहे हैं, क्या आपकी चेतना है, वो ज्यादा महत्वपूर्ण है। तो यदि अधिक धन, अधिक दान दिया पर मन में भाव उचित नहीं है तो क्या लाभ। इसी तरह से यदि पंक्ति में खड़े होकर यदि हमने अपने भगवान को समय दिया तो भगवान उसको भी नोटिस करते हैं कि भाई ये दो दिन से खड़ा है लाइन में मेरे दर्शन करने के लिए, तो भगवान उससे भी आकर्षित होते हैं। तो ऐसा नहीं है कि केवल आपने धन देकर दर्शन कर लिया तो दर्शन का मतलब ये होगा कि भाई आशीर्वाद मिल गया। समय देकर भी यदि आप दर्शन कर सकते हैं और आशीर्वाद ले सकते हैं भगवान का।
भाव
तो आवश्यक यह है कि हम अपने धन या समय का त्याग किस भावना से करते हैं,
भावना
भावना इंपॉर्टेंट है, हैं? तो अब हम, हम अपने अंतिम उस पर आते हैं, श्लोक का स्मरण। तो आज का श्लोक है चौथे अध्याय का चौंतीसवां श्लोक। तो आप में से कौन से भक्त जो हैं वो इसका उच्चारण कर सकते हैं, इसका पाठ कर सकते हैं?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
यस प्रभु जी बताइए।
पाठ करूँ प्रभु जी?
हाँ हाँ आवश्यक, अवश्य।
तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानं ज्ञानिनस्तत्त्वदर्शिनः।
बहुत सुंदर। ज्ञानीनस तत्वदर्शिनः, बहुत सुंदर। और कोई भक्त,
मैं करूँ?
और कोई भक्त उच्चारण करना चाहेंगे?
मैं करूँ?
हाँ माता जी प्लीज।
तद्विद्धि
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। और कोई?
आज्ञा है गुरु जी
हाँ हाँ प्रभु जी, हाँ ताऊ जी कीजिए।
विद परमिशन तद्विधि प्रणपातेन प्रेषण सेवाय। उपदेक्षन्ति ते ज्ञानं ज्ञानस्त्वदर्शने
हाँ बढ़िया।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा जी। और कोई भक्त करना चाहेंगे? क्या आपको याद हो पाया? बड़ी नॉइज़ आ रही है पीछे से। हाँ जी।
तद्विधि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति। ज्ञानं ज्ञानस्तत्त्वदर्शिना।
हाँ जी, बहुत सुंदर, बहुत अच्छा ट्राई किया डॉक्टर साहब। तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्त्वदर्शिनाः। देखिए यहाँ पर इसको चार भागों में विभाजित कर सकते हैं। तद्विद्धि प्रणिपातेन, उसके बाद मामूली सा स्टॉप लीजिए। परिप्रश्नेन सेवया, हल्का सा स्टॉप यहाँ लीजिए। फिर उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानम, यहाँ पर थोड़ा सा स्टॉप लीजिए। ज्ञानिनस तत्व दर्शिनः। तो मैंने आपको बताया था पिछली क्लास में कि ये आठ आठ मात्राओं के ये जो फेजेस हैं, इनको आप ध्यान रखिए और इसी हिसाब से आप इसका उच्चारण कीजिए। तो आठ मात्रा कैसे पता लगेंगी? जैसे जो सिंगल वर्ड है हिंदी का, उसे हम एक मात्रा गिनते हैं। तो त, द्वि, धी, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। तो यहाँ छोटा सा स्टॉप, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, फिर दूसरा चरण हो गया आपका। एक, दो, तीन, ये आधा क्ष नहीं गिनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, ये अगला हो गया। और एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात और आठ। तो इस तरह से आठ आठ मात्राओं का आप ये गैप लेकर अलग अलग चरण बनाइए और फिर आप इसका उच्चारण कीजिए। तो एक बार फिर आपके लिए करता हूँ मैं। तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया उपदेक्ष्यन्ति ते ज्ञानम ज्ञानिनस्तत्त्वदर्शिनाः। इस तरह से आप श्लोकों का उच्चारण कर सकते हैं। तो आज की कक्षा में हम यहीं इसको विश्राम देते हैं। श्रीमद् भगवत Gita की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। प्रश्न आज कोई यदि है तो आप बताएँ, पर हमने आज प्रश्नों का ही किया है। कोई आपकी टिप्पणी हो, कोई कमेंट हो, आपको ये क्विज का कार्यक्रम उचित लगा हो, अच्छा लगा हो, आपको लाभ लगा हो तो आप शेयर कीजिए अपना व्यूज। और आ,
बहुत सुंदर लगा।
अच्छा जी बहुत बहुत धन्यवाद पिताजी। <clears throat> धन्यवाद।
बहुत अच्छा लगा प्रभु जी बहुत अच्छा। सब लोगों का पार्ट सब लोगों के पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा लगा डिस्कशन।
बहुत अच्छा दोबारा रिवीजन हो गया।
चलिए तो लाभ लगा आपको? कोई चीज कोई चीज ऐसी चीज थी जो समझ में नहीं आ रही थी अब समझ में आई हो गहराई से बैठी हो? कोई ऐसा कोई ऐसी चीज थी जो पहले नहीं समझ में आ रही थी लेकिन आज थोड़ा और गहराई से समझ में आई?
हेलो हरे कृष्ण प्रभु जी।
यस प्रभु बताइए।
हाँ बहुत बढ़िया लगता है इससे बहुत ज़्यादा ज्ञान बरोबर जो, जो मिस होता है वो सब बरोबर मिल जाता है। रिवाइज हो जाता है।
हाँ शिवन जी आप कुछ कह रहे
बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया है।
हाँ।
प्रभु जी आज ये समझ में आया परम सत्य वाली बात जो आपने बताई आज।
हाँ परम सत्य हाँ जी बहुत बढ़िया। और और कोई बात ऐसी जो पहले समझ में नहीं आई थी अब समझ में आई हो? शिवन जी आप कुछ कह रहे थे?
कर्म अकर्म और विकर्म ये क्लियर हो गया ना?
क्लियर हो गया अच्छा चलिए
Time well spent let me put it summary में this was time well spent
well spent okay very good very good thank you thanks for that हाँ माता
भैया हरे कृष्णा।
हरे कृष्ण प्रभु जी।
जी। हाँ माता जी।
कर्म कर्म विकर्म और अकर्म ये चीज़ में मेरे को थोड़ा ज्ञान ज़्यादा मिला अभी।
हाँ जी। चलिए चलिए बढ़िया। मंजू मा, माता जी आप कुछ कह रही थी?
हाँ मैं कहना चाह रही थी जो तुमने मुझे इस वो स्टोरी सुनाई थी ना हमको मंदिर के दर्शन की तो वो
हाँ।
हाँ।
क्लियर हो गया कि भाव का खेल है सब।
भाव का खेल है। हाँ हाँ
करेक्ट करेक्ट
चाहे वो द्रव द्रव से हो या कैसे भी हो या पैदल चल के जो भी है लेकिन
हाँ।
मार रहे हो मगर
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी भाव का खेल है। हाँ जी चलिए तो बहुत बहुत धन्यवाद। और ध्यान रखिएगा association books chanting and diet और चार निषेध जो हम बताते हैं कोई मांसाहार नहीं कोई जुआ नहीं कोई परिस्त्री संबंध नहीं कोई नशा नहीं। तो इन पर ध्यान रखिए और अपनी भक्ति में जीवन को पूरे जोश के साथ आप आरंभ कीजिए। यदि नहीं किया है और कर लिया है तो उसे धीरे धीरे करके बढ़ाने का प्रयास कीजिए। और व्हाट्सएप ग्रुप का संयमित उपयोग कीजिए। अन्य भक्तों का नाम सुझाने से पहले उनसे आज्ञा लीजिए। और अंग्रेज़ी की कक्षा जो है वो शनिवार साढ़े पाँच से सात होती है। आप भी स्वागत है आप भी आ सकते हैं उस लिंक वही है पासवर्ड वही है आ, सब कुछ वही है। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे आयुष्मान
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा।
भविष्य भव विजय भव खुश। ज्ञान की इसी तरह वृद्धि होती रहे। प्रभु कृपा बनी रहे सबके ऊपर।
और हमें आपका आशीर्वाद ऐसे ही मिलता रहता हो जी।
<laughs> आयुष्मान भविष्य भव विजय भव।
धन्यवाद।
सभी को हरे कृष्ण सब संतों को हरे कृष्ण।
हरे कृष्ण।
सुरेश जी डॉक्टर विद्या को बहुत सारा हरे कृष्ण।